सो हाय गाइस, तो आज हम इस सीरीज़ में सॉर्टिंग के सीरीज़ में हम जो नेक्स्ट एल्गोरिदम है वो देखने वाले हैं, जो कि है Insertion Sort. इससे पहले हमने ऑलरेडी बबल सॉर्ट और सिलेक्शन सॉर्ट कवर अप किया है। अगर आपने उसे नहीं देखा है do check out, आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव नॉलेज उससे मिलेगा। सो लेट्स स्टार्ट। सो पहले हम डेफिनेशन देखते हैं, फिर एग्जाम्पल्स के साथ, जैसे हमने प्रीवियस एल्गोरिदम्स को समझा है बिल्कुल वैसे ही समझेंगे। कंपैरिजन्स भी देखेंगे कि क्या डिफरेंस है, क्या कैसे ये Insertion Sort जो है हमारे प्रीवियस दो एल्गोरिदम से अलग था, वो भी देखेंगे। So it is a simple sorting algorithm, बहुत ही सिंपल सा एल्गोरिदम है, in which an array is virtually split into split into a sorted and unsorted part. So same जैसे हमने सिलेक्शन सॉर्ट के केस में भी देखा था, तो हमारा जो even in bubble sort as well, जैसे जैसे हम हमारे प्रोसेस में आगे बढ़ते जाते हैं, सॉर्टिंग के प्रोसेस में हम आगे बढ़ते जाते हैं, हम ये देखते हैं कि हमारा जो पूरा एरे है वो दो सेक्शन से बढ़ जाता है। ओके, एक होता है सॉर्टेड पोर्शन जो कि धीरे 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 बढ़ते जाता है, एक होता है अनसॉर्टेड पोर्शन जो कि धीरे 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 कम होते होते जाता है, and finally at the end हमें हमारा जो पूरा एरे है वो सॉर्टेड मिलता है। तो वही लॉजिक यहाँ पर भी लगने वाला है। यहाँ पर भी जो हमारा एरे है वो दो पोर्शन में बटेगा, एक होगा सॉर्टेड पार्ट, दूसरा होगा अनसॉर्टेड पार्ट। अब यहाँ पे होने क्या वाला है, values from the unsorted part. अभी मान लेते हैं कि ये वाला जो पोर्शन है ये है हमारा अनसॉर्टेड पार्ट, और ये वाला पोर्शन जो है यहाँ पे मान लेते हैं कि हमारा सॉर्टेड एलिमेंट्स है, ये है हमारा सॉर्टेड पार्ट। तो ये अनसॉर्टेड पार्ट में से जो एलिमेंट्स हैं या जो वैल्यूज़ है उन्हें हम पिक करेंगे, are picked and placed at the correct position in the sorted part. तो बहुत ही सिंपल सा बेसिक सा लॉजिक है, हम अनसॉर्टेड पार्ट में से एलिमेंट्स को उठाएंगे और ये सॉर्टेड पार्ट में, ये सॉर्टेड पार्ट में जो भी उसका करेक्ट पोजीशन होगा, करेक्ट पोजीशन से मेरा मतलब क्या, फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैंने यहाँ से फाइव एलिमेंट को पिक किया, यहाँ पर दो एलिमेंट्स है, से एक है सिक्स और दूसरा है ट्वेल्व, यहाँ मान लेते हैं यहाँ पे है फोर। ओके, सो अभी आप मुझे बताइए, अगर अभी यहाँ पर मैं फाइव को उठा रहा हूँ तो मैं ये सॉर्टेड वाले पार्ट में उसे क्या लाके सीधा यहाँ रखूँगा या कहाँ रखूँगा? डेफिनेटली आप देख सकते हैं फोर जो है वो मान लेते हैं हम असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर रहे हैं। सो, अभी Insertion Sort के मुताबिक मैंने फाइव जो एलिमेंट है उसे यहाँ से पिक किया, अब मुझे उसे प्लेस करना है सॉर्टेड पार्ट, कहाँ प्लेस करूँगा? तो डेफिनेटली चार के बाद, फोर के बाद और ट्वेल्व से पहले, तो इस ट्वेल्व को मुझे यहाँ शिफ्ट करना होगा और इस फाइव को मुझे यहाँ डालना होगा। तो अब हमारा सॉर्टेड पार्ट जो है वो बढ़ जाएगा, वो इतना हो जाएगा, अनसॉर्टेड पार्ट सिर्फ इतना रह जाएगा। तो बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है, हम एलिमेंट्स को पिक करेंगे और सॉर्टेड पोर्शन में डालेंगे, but at the correct position, जो पोजीशन उसके लिए सही होगा। आप जो भी ऑर्डर में सॉर्ट कर रहे हैं, अगर आप असेंडिंग में कर रहे हैं तो असेंडिंग ऑर्डर के हिसाब से जो भी उसका करेक्ट पोजीशन होगा उसे आपको वहाँ प्लेस करना है।
अगर आपने बबल सॉर्ट और सिलेक्शन सॉर्ट देखा होगा तो वहाँ हम जो कर रहे थे वो अलग था। वहाँ पर हम क्या करते थे, पासिस के हिसाब से, यहाँ पर भी पासिस का कंसेप्ट लगने वाला है, तो हम एक एलिमेंट को उठाते थे, उसे बाकी सबके साथ कंपेयर करते थे बबल सॉर्ट में और साइमल्टेनियसली स्वैपिंग करते थे। और at the end of pass हमें एक सॉर्टेड एलिमेंट, हर एक पास के एंड में एक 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 सॉर्टेड एलिमेंट मिलता था। वहीं सिलेक्शन सॉर्ट में भी हम सेम चीज़ कर रहे थे, पर हम वहाँ पहले स्वैपिंग नहीं करते थे, हम पोजीशंस को कंपेयर करके जो छोटा एलिमेंट है उसे निकालते थे एंड then उसके बाद में एक ही बार हम जो है वो स्वैपिंग करते थे। तो यही डिफरेंस उन दोनों में था। पर यहाँ हम जो है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हम यहाँ पे बेसिकली क्या कर रहे हैं, एलिमेंट को पिक करने के बाद जो सॉर्टेड पोर्शन है हम यहाँ से इस तरीके से लूप आउट करके इन सब में चेक करेंगे। सॉर्टेड एलिमेंट्स का जो हमारा पोर्शन है वहाँ पे हम चेक करेंगे कि ये जो एलिमेंट है इसे हम कहाँ प्लेस कर सकते हैं। तो अगर हम असेंडिंग ऑर्डर में प्लेस करना चाहते हैं तो डेफिनेटली ऐसा एलिमेंट हम देखेंगे, अगर मतलब इसके पहले वाला एलिमेंट जो है वो इससे अगर बड़ा है तो डेफिनेटली हमें इसे यहाँ डालना होगा। तो ये वाला जो लॉजिक है ये हम जो है इस Insertion Sort में अप्लाई करने वाले हैं। सो अब हम इसका एल्गोरिदम और प्रॉपर वे में एक एग्जांपल सॉल्व करके देखते हैं ताकि आपको ये और बेटर वे में समझ में आए। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी Pseudo Code यहाँ पे लिखा हुआ है और एक सिंपल सा एग्जाम्पल, एक डेटा सेट भी मैंने लिखा हुआ है। सो पहले हम इस डेटा सेट को सिंपलीएस्ट वे में सॉल्व करके देखेंगे और फिर उसके बाद में हम ये समझेंगे कि ये Pseudo Code के हेल्प से हम कैसे ये कर सकते हैं, ये लॉजिक को हम कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। फिर हम इन Pseudo Code में हमने जो सीखा उसके हिसाब से भी हम एक एग्जाम्पल सॉल्व करके देखेंगे, तो आपका कंसेप्ट पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा programmatically as well as theoretically. So let's start. So अब यहाँ पे आप हमारा एक डेटा सेट देख सकते हैं, मैंने six seven one two sorry one five four two. Okay, so अब हमें इस डेटा सेट को असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है using insertion sort. So let's see, हम देखिए सिर्फ हम कोई भी लॉजिक नहीं देखने वाले, बस हम बता देखेंगे कि किस तरीके से ये सॉर्टेड और अनसॉर्टेड वाला पोर्शन जो मैंने आपको बताया था वो हम किस तरीके से इम्प्लीमेंट करते हैं। तो नाउ सी, पहले तो हमें लूप करना है जैसे हम पहले इसमें भी करते थे, बट यहाँ पे हम लूपिंग जो है वो वन से शुरू करेंगे, ना कि ज़ीरो पोजीशन से। अभी इनिशियली स्टार्टिंग में मैं ये मान के चल रहा हूँ कि ये जो है इतना वाला पोर्शन जो है, पहला एलिमेंट जो है वो मेरा सॉर्टेड है, क्योंकि अकेला एलिमेंट है तो वो सॉर्टेड है। बाकी ये जो पाँचों के पाँच है ये जो है ये अनसॉर्टेड है। ओके, सो ये मेरे मेन एरे के अंदर ये जो है ये मेरा सॉर्टेड सब एरे है, ये अनसॉर्टेड सब एरे है। सो अब मुझे क्या करना है, जो मैंने आपको डेफिनेशन में समझाया, अनसॉर्टेड में से एलिमेंट पिक करना है और उससे सॉर्टेड एरे में अपने हिसाब से प्लेस करना है। ओके, सो अब यहाँ पे सॉर्टेड एरे में प्लेस करना है, इसका मतलब ये नहीं कि मैं यहाँ पे एक और स्पेस बनाऊंगा, नहीं। सो अगर ये इन दोनों के केस में एग्जाम्पल के साथ ही समझते हैं, बेटर समझ में आएगा। तो नाउ सी, अभी सबसे पहला इटरेशन में हमारा क्या होगा, हम देखेंगे यहाँ पे सेवन है। तो अभी देखो मुझे असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है, किसमें, असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है। तो हमारा पहला पास पास वन। ओके, तो इसमें यहाँ पे क्या है, सेवन है और यहाँ पे क्या है, सिक्स है। तो सेवन जो है डेफिनेटली वो सिक्स से क्या है, बड़ा है। तो यहाँ पर मुझे प्लेस चेंजिंग की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। ओके, सो और अगर इन केस मुझे स्वैप करना भी पड़ता तो मैं इसे यहाँ पे लाता, इसे यहाँ पे लाता। ओके, कोई एक्स्ट्रा स्पेस लगाने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। मैं सेवन को स्टोर करने के लिए सिक्स को एक और जगह स्टोर करूँगा, फिर यहाँ सेवन लाऊंगा, नहीं, जो हो रहा है आपके मेन डेटा सेट में ही होने वाला है। तो पास वन के बाद जो हमारा डेटा सेट है वो कुछ इस तरीके से दिखेगा, six as it is, seven as it is अपने अपने जगह। अब ये वन, ये फाइव, ये फोर और ये टू। लेकिन अब ये जो है ये हमारा क्या है, सॉर्टेड सब एरे है, और ये जो है ये हमारा अनसॉर्टेड सब एरे। ओके, सो अब ये हमारा सॉर्टेड है और ये हमारा अनसॉर्टेड। अगेन हम सॉर्ट अनसॉर्टेड में से एक एलिमेंट यानी जो रिसेंट वाला एलिमेंट है उसे हम पिक करेंगे। सो पास टू, ओके, अब हम देखते हैं हम क्या करना है। वन है, ओके, सो वन को पहले हम इसके साथ कंपेयर करेंगे सेवन के साथ। क्या सेवन जो है वो वन से छोटा है? तो डेफिनेटली नहीं, तो यानी ये इधर तो नहीं आने, मतलब इसके पहले आने वाला है, सेवन से पहले आने वाला है वन। फिर हम सिक्स के साथ भी कंपेयर करेंगे इससे, तो वन जो है वो सिक्स से भी छोटा है, तो इसका मतलब वन जो है वो इन दोनों से पहले आना चाहिए। ओके, सो इसके लिए अब वन जो है वो यहाँ आएगा, फिर यहाँ सिक्स आएगा, फिर यहाँ सेवन आएगा, फिर यहाँ पे फाइव, फोर और टू। सो अब ये जो है ये हमारा सॉर्टेड सब एरे है, ये हमारा अनसॉर्टेड सब एरे है। तो बेसिकली आप ध्यान से देख भी सकते हैं हम क्या कर रहे हैं, हम एलिमेंट्स अनसॉर्टेड एरे से एलिमेंट निकाल के उसे सॉर्टेड एरे में इंसर्ट कर रहे हैं, इसीलिए इस एल्गोरिथम का नाम भी Insertion Sort दिया गया है। अब हम आगे बढ़ते हैं। सो पास थ्री में अभी हमें सेम वही लॉजिक फॉलो करना है। या सो अगर हमें अब ये हमारा सॉर्टेड है, ये हमारा अनसॉर्टेड है। सो अगेन हम यहाँ से क्या करेंगे, फाइव को पिक करेंगे। अभी अगेन उसे आपको कंपेयर करना है। तो अगर आप देखेंगे फाइव जो है वो सेवन से छोटा है, मतलब उसे सेवन से क्या आना चाहिए, पहले आना चाहिए। सिक्स से भी छोटा है, यानी सिक्स से भी उसे क्या आना चाहिए, पहले आना चाहिए। लेकिन वो वन से बड़ा है, यानी उसे क्या आना चाहिए, वन के बाद आना चाहिए। तो यानी यहाँ पर वन एज इट इज़ अपने जगह रहेगा, फाइव इधर आ जाएगा, सिक्स इधर आ जाएगा, सेवन आ जाएगा और फिर फोर और टू अपने अपने जगह। तो ये हमारा अब जो है ये सॉर्टेड सब एरे है, देख सकते हो वन फाइव सिक्स सेवन असेंडिंग, और ये जो है ये हमारा अनसॉर्टेड सब एरे है। अब हम नेक्स्ट पास की तरफ बढ़ते हैं, पास फोर, सेम वही लॉजिक। अब यहाँ से हम फोर को उठाएंगे, चेक करेंगे, फोर सेवन से छोटा है तो सेवन से पहले आना चाहिए उससे। फोर जो है वो सिक्स से भी क्या है, छोटा ही है, तो उससे भी पहले। फाइव से भी छोटा है तो फाइव से भी पहले, पर वन से बड़ा है यानी वन के बाद आना चाहिए। तो हमारा डेटा सेट कुछ इस तरीके से दिखने लगेगा।
वन, फिर फोर, फिर फाइव, फिर सिक्स, फिर सेवन और लास्ट में क्या आएगा टू। सो अब हमारा ये जो है ये सॉर्टेड सब एरे है और ये जो है ये हमारा अनसॉर्टेड सब एरे जिसमें अभी सिर्फ एक ही एलिमेंट बाकी रहा है। अब लास्ट पास, पास फाइव, इसमें हम क्या करने वाले हैं, अकेला ये हमारा अनसॉर्टेड सब एरे का एलिमेंट है उसे पिक करेंगे, कंपेयर करेंगे। तो टू सेवन से भी छोटा है तो सेवन से भी पहले आना चाहिए, सिक्स से भी छोटा है तो उससे भी पहले आना चाहिए, फाइव से भी छोटा है तो उससे भी पहले आना चाहिए, फोर से भी छोटा है उससे भी पहले आना चाहिए, पर वन से बड़ा है तो वन के बाद आना चाहिए। तो यहाँ पर हम सिंपली क्या करेंगे, इसे वन के बाद one two four five six seven, और यहाँ पे कुछ एलिमेंट नहीं है तो या सो लास्ट स्टेप में ये हमें पूरा सॉर्टेड एरे हमारा मिल चुका है। अब यहाँ अनसॉर्टेड सब एरे कुछ भी नहीं है। तो यही चीज़ हमें हमारा डेफिनेशन समझा रहा था। अनसॉर्टेड में से हम हमारे एरे को वर्चुअली दो पार्ट सॉर्टेड और अनसॉर्टेड में स्प्लिट करेंगे। अनसॉर्टेड में से हम एलिमेंट को पिक करेंगे और सॉर्टेड के एलिमेंट के साथ उसे कंपेयर करेंगे और उसे उसके प्रॉपर पोजीशन में प्लेस करेंगे। तो देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप जैसे जैसे हमारे पासेस बढ़ रहे हैं वैसे वैसे क्या हो रहा है, हमारा सॉर्टेड सब एरे का साइज़ बढ़ रहा है और हमारा जो अनसॉर्टेड सब एरे है उसका साइज़ जो है वो कम हो रहा है। सो आई होप आपको ये समझ में आएगा कि किस तरीके से ये जो Insertion Sort है ये किस तरीके से फंक्शन करता है। I think it's clear now. So अब मैंने यहाँ पे इसका Pseudo Code लिखा हुआ है, तो जिसके हेल्प से हम ये समझेंगे कि हम ये सेम लॉजिक को प्रोग्रामेटिकली कैसे इंप्लीमेंट करने वाले हैं। सो, एक बार इसे समझते हैं हम। सो Pseudo Code क्या है, तो सबसे पहले तो हम जो है हमारा डेटा सेट जो है उसका हम जो लेंथ है वो कैलकुलेट कर रहे हैं। सो, यहाँ पर एन जो है ये क्या है हमारा लेंथ ऑफ डेटा सेट, उसके उस वेरिएबल के अंदर स्टोर्ड है। अब इसके प्रीवियस एल्गोरिदम्स जो थे हमारे बबल सॉर्ट और सिलेक्शन सॉर्ट, उसमें जैसे पासेस का सिस्टम था और उसके बाद में कंपैरिजन्स के लिए एक अलग सा लूप था। पासेस के लिए एक लूप, फिर उसके अंदर कंपैरिजन्स के लिए दूसरा लूप। यहाँ पर भी कुछ वैसा ही होने वाला है। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, ये जो आउटर लूप है, ये आउटर वाला जो फॉर लूप है ये हमारे पासेस के लिए है, ये अंदर जो वाइल लूप लगा हुआ है ये किसके लिए है, ये हमारे कंपैरिजन्स के लिए है। तो अभी यहाँ पे ये जो पासेस वाला लूप है, for I in the range one comma N, so one जो है वन यानी ये वाला फर्स्ट पोजीशन से लेके एन तलक। अभी यहाँ पे देखिए एन जो है वो क्या है, लेंथ ऑफ डेटा सेट है, बराबर। सो, मैंने यहाँ पे रेंज लिखा है, पाइथन के हिसाब से मैं समझा रहा हूँ, पाइथन के हिसाब से Pseudo Code लिखा हुआ है थोड़ा। तो रेंज फंक्शन में जब हम सेकेंड पैरामीटर जो भी हम देते हैं उससे कम तलक एग्जीक्यूट होता है लूप। तो यहाँ पे अगर मैं एन का वैल्यू सिक्स है हमारा, जैसे इस केस में हमारा एन का वैल्यू सिक्स था, तो जो फॉर लूप है वो कहाँ से कहाँ तक चलेगा, वो वन से लेके कहाँ तक चलने वाला है, फाइव तलक, यानी सिक्स माइनस वन जो भी हमारा लेंथ है इसका लेंथ सिक्स था तो सिक्स माइनस वन यानी फाइव तलक चलेगा। तो आप देख भी सकते हैं हमारे पांच पासेस हैं, one two three four five, fifth positions के हिसाब से। अभी इस हर पास में, हर एक पास में हमने क्या किया था, आप सॉल्विंग भी याद रखिएगा, मैंने फर्स्ट पोजीशन से नहीं स्टार्ट किया था, मैंने यहाँ से इसको कंपैरिजन करना शुरू किया था, इसलिए जो हमारा पासेस वाला लूप है ये वन से चालू हो रहा है, ना कि ज़ीरो से चालू हो रहा है। अब फॉर ईच पास लूप, हर एक पास के आइट्रेशन के लिए, हर एक आई के वैल्यू के लिए, हर एक पास के लिए क्या हो रहा है, सबसे पहले उस आइथ पोजीशन में, उस आइथ पोजीशन में जो भी डेटा है, यानी उस डेटा सेट में आइथ पोजीशन में जो भी डेटा है उसे हम किस में स्टोर कर रहे हैं, वैल्यू नाम के एक वेरिएबल में स्टोर कर रहे हैं, और वो पोजीशन को ही हम पोज नाम के एक वेरिएबल में स्टोर कर रहे हैं। अब हम कर क्या रहे हैं एक्चुअली में, देखो हमारा जो बेसिक लॉजिक था Insertion Sort में वो क्या था, हम एलिमेंट को लेते थे उसके प्रीवियस पार्ट यानी जो सॉर्टेड एलिमेंट है, जो कि बेसिकली उसके पहले के जो एलिमेंट्स होते थे जो कि ऑलरेडी सॉर्टेड थे, उनसे हम कंपेयर करते थे, और जब भी हमें जो भी हमें सुटेबल पोजीशन लगा उसका, वहाँ पे हम उसे क्या करते थे, प्लेस करते थे। तो यहाँ पे कुछ वही होना है। क्या हो रहा है, पोज का वैल्यू हमेशा देखिए पोजीशन वाला लूप जो है वो वन से, यानी ये जो आई वाला जो लूप है, हमारा पास वाला जो लूप है, वो वन से शुरू होने वाला है। तो पोजीशन का वैल्यू जो है वो क्या होने वाला है, आई का ही वैल्यू होने वाला है। तो anyway position is always going to be greater than zero, बराबर। लेकिन जब हम कंपेयर करते हैं तो हम उसे छोटे वाले एलिमेंट्स के कंपेयर करते हैं, यानी उसके पहले के पोजीशंस में जो एलिमेंट है उससे हम कंपेयर करते हैं। इसीलिए हमें पोजीशन का वैल्यू आप देखेंगे आगे हमें डिक्रीज भी करना पड़ेगा, एनीवे हम बाद में देखेंगे। तो यहाँ पे हम एक वाइल लूप लगा रहे हैं कंपेरिजन के लिए, इसमें है एंड ऑपरेटर। तो एंड ऑपरेटर के लिए क्या होता है कि उसके बाजू के दोनों कंडीशंस जो है वो क्या होने चाहिए, सेटिस्फाइड होने चाहिए। अगर ये और ये, ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड है तभी ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा, अदरवाइज नहीं होने वाला। तो फॉर एवरी आईथ वैल्यू, पर हर आई के वैल्यू के लिए, हर एक पास के लिए होने क्या वाला है, उसका जो भी पोजीशन है अगर वो ग्रेटर देन ज़ीरो है, ज़ीरो पोजीशन से ज़्यादा है, एज वेल एज उस पोजीशन में जो वैल्यू है वो जो है उसके पहले वाले पोजीशन से छोटा है। ओके, जो भी पोजीशन में, मतलब जो हमारे आइथ पोजीशन में जो वैल्यू है अगर वो उसके पहले वाले पोजीशन से छोटा है तो हम क्या कर रहे हैं, स्वैपिंग कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे बेसिकली स्वैपिंग का लॉजिक लिखा है। सो, अगर पोजीशन, तो डेटा एट पॉज, पोजीशन में हम क्या कर रहे हैं, पोजीशन के पहले वाले पॉज माइनस वन यानी आई से पहले जो भी पोजीशन है उसमें जो डेटा है उसे हम यहाँ लगाएंगे। कब, अगर यहाँ वाला वैल्यू जो है वो इसके पहले वाले से छोटा होता तो।
ओके, तो हम क्या करते हैं, पोजीशन माइनस वन, अगर मान लेते हैं कि पोज का वैल्यू हमारा वन है तो पोज माइनस वन यानी जीरोथ पोजीशन में, डेटा के जीरोथ पोजीशन में जो भी वैल्यू है उसे हम पोज वाले डेटा के पोजीशन वाले एलिमेंट में क्या करेंगे, प्लेस कर देंगे। आइथ पोजीशन यानी फर्स्ट पोजीशन में हम क्या कर देंगे, प्लेस करेंगे। ये लाइन हमें ये कहता है। तो इस लाइन के चलते अगर मैं ये वाले एग्जाम्पल को मानूँ तो सिक्स यहाँ पे आ जाएगा। ओके, अब क्या होगा, पोजीशन माइनस वन में कौन जाएगा, यानी इस वाले पोजीशन में अब कौन आएगा, तो यहाँ पे जो एलिमेंट था वो आएगा। अब वो कहाँ स्टोर्ड है, बेसिकली आइथ पोजीशन वाला डेटा हमने ऑलरेडी वैल्यू में स्टोर करके रखा है। तो हम क्या करेंगे, डेटा एट पोज माइनस वन यानी ये वाले पोजीशन में हम क्या करेंगे, वैल्यू को प्लेस कर देंगे। तो फाइव यहाँ आ जाएगा और ये सिक्स जो है वो यहाँ आ जाएगा। हो गया स्वैपिंग। अब फाइनली हमें क्या कर देना है, पोजीशन को एक कमा देना है। क्यों पोजीशन को कमाना है, ताकि आगे के कंपैरिजन्स चल सके। तो यहाँ पे हमारा इस केस में हमारा पोजीशन अगर वन था तो अभी क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। अब फिर ये लूप चलेगा, ये देखेगा क्या आपका पोजीशन ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो definitely your position is not greater than zero, क्योंकि तुम्हारा पोजीशन अब क्या हो चुका है, ज़ीरो ही है। तो ये वाला कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगा, तो फिर ये कंडीशन का कोई मतलब ही नहीं बनता, तो ये वाला पार्ट आगे एग्जीक्यूट होगा ही नहीं। सो ये सिंपल सा मैंने फर्स्ट इटरेशन का आपको बताया है। सो अगर आप यही लॉजिक को समझ कर इस पूरे को सॉर्ट करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि ये किस तरीके से फंक्शन कर रहा है। एनीवे हम एक एग्जांपल लेके देखेंगे जहाँ पर कि हम इस लॉजिक के हिसाब से Insertion Sort जो है उसे चलाने वाले हैं। फाइनली जब हमारा अभी ये एक पास का मैंने आपको बताया, एक पास में ये कंपैरिजन हो रहा है, ऐसे ही हमारे बहुत से पासेस हैं। ओके, तो अभी आई का वैल्यू वन था तो ये हुआ, अभी आई का वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो अगेन जब आई का वैल्यू टू होगा, मैं इससे पहले जैसे लिख लेता हूँ। सो अब ये वाला लूप ख़त्म हुआ तो अब ये वाला लूप फिर से चलेगा, क्योंकि अभी तक टर्मिनेट नहीं हुआ है। ये पूरा वन से लेके फाइव तक चलने वाला है, अभी तो सिर्फ वन हुआ है, अभी इसका वैल्यू आएगा टू। तो जब आई का वैल्यू, अभी आई का वैल्यू क्या है, टू है। ओके, आई जो है अभी यहाँ है, अभी उस इटरेशन माने उस आई के वैल्यू के लिए अब ये वाला लूप जो है वो फिर से चलने वाला है। सो अगेन वो यही देखेगा, पोज में, पोज में क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, और वैल्यू में क्या आ जाएगा, डेटा एट टू यानी वन जो है वो आ जाएगा। अब अगेन अब ये वाला एग्जाम्पल के साथ देखेंगे तो क्लियर हो जाएगा। अगर पोजीशन आपका ग्रेटर देन ज़ीरो है, पोजीशन क्या है, आई, आई क्या है, टू। ओके, यानी पोजीशन हमारा क्या है, टू। तो क्या टू ग्रेटर देन ज़ीरो है, यस। वैल्यू यानी सेकेंड पोजीशन में जो डेटा कौन है, वन, तो वैल्यू क्या है हमारा, वन। तो क्या वन जो है वो लेस देन पोज माइनस वन, अभी पोजीशन अभी टू है तो टू माइनस वन क्या होगा, वन, बराबर। तो अभी आप बताओ कि डेटा एट पोज माइनस वन यानी डेटा एट फर्स्ट पोजीशन कौन है, सेवन। तो क्या वन जो है वो सेवन से छोटा है? तो यस, वन जो है वो सेवन से छोटा है। तो क्या होएगा, डेटा एट पोज, अभी यानी कि पोजीशन क्या है हमारा टू, तो data at pos will be what, data at pos minus one. Pos minus one क्या है, वन। पोज का वैल्यू टू है, कंफ्यूज मत होइए, पोज का वैल्यू चाहिए तो कहीं लिख के रख लीजिए, पोज का वैल्यू क्या है, टू। तो डेटा एट पोज यानी सेकेंड पोजीशन में जो डेटा है वो अब किसके बराबर होएगा, will be equal to data at pos minus one. तो पोज माइनस वन यानी पोजीशन माइनस वन, अभी पोजीशन माइनस वन यहाँ पे अगर आप देखेंगे पोजीशन हमारा टू है तो उसमें से एक कम करेंगे तो क्या होगा, वन। तो फर्स्ट पोजीशन में कौन सा डेटा है हमारा, सेवन। तो अब वो सेवन जो है वो इसके जगह पे आएगा और फिर data at pos minus one यहाँ पे सेवन आ जाएगा, यहाँ पर अभी भी यही है, देखिए क्या होता है। फिर data at pos minus one यानी डेटा एट टू माइनस वन यानी वन, डेटा एट वन जो है वो क्या हो जाएगा, वैल्यू, और वैल्यू में हमारा क्या स्टोर था, वन स्टोर था। तो अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। सो, अब यहाँ पे हमारी स्वैपिंग हो चुकी है, बराबर। और अब, अब क्या हो जाएगा, अब हमारा पोजीशन भी एक कम हो जाएगा, अब हमारा पोजीशन टू नहीं रहेगा, अब हमारा पोजीशन क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। Pos will be equal to pos minus one. So अब पोजीशन का वैल्यू कम हो चुका है, तो अब हमारा पोजीशन का वैल्यू क्या है, वन है। Okay, so basically it's our this index. Okay, position हमारे इंडेक्स को पॉइंट करना है। सो, अब क्या हमारा यही लूप में है अभी भी हम, अब तक हम इसमें से निकले नहीं है। सो अगेन हमें यही चेक करना है, एक इटरेशन खत्म हुआ, अब हमारा पोजीशन का वैल्यू वन है, तो क्या पोजीशन जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो yes it's greater than zero. Value, value में हमें कुछ भी चेंजेस नहीं करना है, क्योंकि वैल्यू में देखो ये वाला आई का लूप जब चलता है तभी वैल्यू में चेंजेस होते हैं, हम अभी भी इस लूप में, हमारा कंट्रोल वहाँ पे गया नहीं है, तो वैल्यू में जो पहले वैल्यू था वन वही रहने वाला है। ये मत समझना कि अभी आई का वैल्यू चेंज हो रहा है या कुछ पोजीशन चेंज हो रहा है इसके चलते उसका वैल्यू चेंज होगा, नथिंग। वैल्यू में हमारा अभी भी क्या है, वन ही है। तो क्या हमारा जो वैल्यू है वो less than data at pos minus one. तो अभी पोजीशन अगर वन है तो पोजीशन माइनस वन क्या होगा, ज़ीरो। अभी वैल्यू हमारा है वन, तो क्या वन जो है वो छोटा है डेटा एट ज़ीरो, ज़ीरो क्या है हमारा डेटा, ज़ीरो पोजीशन में हमारा क्या डेटा है, सिक्स है। तो यहाँ पर देखो one is lesser than six और not, yes one is lesser than six. तो अगेन हम क्या करेंगे, ये स्वैपिंग होगा। तो क्या होगा, जो हमारा पोजीशन यानी वन डेटा एट फर्स्ट यानी ये फर्स्ट पोजीशन में जो हमारा डेटा है वो क्या होगा, data at pos minus one यानी जीरोथ पोजीशन में जो हमारा डेटा है वो अभी यहाँ आ जाएगा। तो ये सिक्स जो है वो अभी यहाँ आ जाएगा। अब यहाँ पर सिक्स आ गया तो भाई बात आती है अभी यहाँ पर तो हमें वन लाना है, अब वो वन कहाँ से लाए, वो ऑलरेडी वैल्यू में है, तो वैल्यू को हम कहाँ असाइन कर देंगे, data at pos minus one यानी data at zeroth position. Pos minus one यानी क्या, पोज का वैल्यू वन है, वन माइनस वन जीरो, तो डेटा एट जीरो में हम क्या कर देंगे, हमारा वैल्यू दे देंगे।
अब आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से क्या हो गया है, इतना पोर्शन सॉर्ट हो गया है। ओके, अब अगेन पोजीशन हमारा क्या होगा, एक कम हो जाएगा, तो क्या होगा पोजीशन का वैल्यू ज़ीरो। अगेन जब पोजीशन का वैल्यू वन, पोज वन था, वन माइनस वन क्या हो जाएगा, ज़ीरो। फिर अगेन ये लूप रन होने की कोशिश करेगा, तो जब ये लूप रन होएगा और यहाँ पे ये कंडीशन चेकिंग होगी कि क्या पोजीशन का वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो ऑब्वियसली ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगा और हमारा लूप यहाँ पे टर्मिनेट हो जाएगा। फिर अगेन ये आउटर लूप चलेगा, आउटर लूप चलेगा और आई का वैल्यू जो है इस बार क्या होगा, थ्री। तो इस बार अगेन यहाँ से जो है उल्टे डायरेक्शन में क्या होगा, कंपैरिजन शुरू होगा फाइव का सेवन से। तो क्योंकि फाइव जो है वो सेवन से छोटा है तो यहाँ पे इन दोनों की स्वैपिंग हो जाएगी। फिर अगेन फाइव का और सिक्स का कंपैरिजन होगा तो उन दोनों की भी स्वैपिंग हो जाएगी। फिर अगेन फाइव और वन का कंपैरिजन होगा और उनकी स्वैपिंग नहीं होगी क्योंकि वन जो है वो ऑलरेडी से छोटा होगा। तो कुछ इस तरीके से ये जो Insertion Sort का जो लॉजिकल पार्ट है, प्रोग्रामिंग पार्ट है, वो कुछ इस तरीके से काम कर रहा है। सो अब हम इसके हिसाब से एक Example भी देख लेते हैं ताकि आपका जो आइडिया है वो कर, पूरी तरीके से क्लियर हो जाए। सो, आपको इससे पहले कि हम Example की तरफ आगे बढ़े, आपको कुछ और पॉइंट्स मैं बता देता हूँ, like comparison between previous algorithms and this. तो bubble sort, selection sort, insertion sort, तीनों एल्गोरिदम्स में बच्चे काफ़ी कंफ्यूज होते हैं। आपको तीनों के बीच में डिफरेंस याद रखना है। बबल सॉर्ट में इन एवरी पास हम क्या करते थे, पहले तो वहाँ पे आई से मतलब ज़ीरो से शुरू होता था, इन ईच पास हम उस पोजीशन में जो भी वैल्यू होता था उसे लेते थे, बाकियों के साथ कंपेयर होता था और स्वैपिंग होता था साइमल्टेनियसली। सिलेक्शन सॉर्ट में ये साइमल्टेनियस स्वैपिंग नहीं होती थी, वहाँ पे उस एलिमेंट को बाकी सबके साथ कंपेरिजन करते थे, जो सबसे छोटा एलिमेंट निकलता था उसके साथ हम स्वैप करते थे, एक ही बार स्वैपिंग। Insertion Sort में हम प्रीवियस जो भी एलिमेंट है उनके साथ कंपेयर करते हैं, सॉर्टेड वाले एलिमेंट्स जो हैं उनके साथ हम हमारे करंट मतलब आईथ पोजीशन वाले एलिमेंट को हम क्या करते हैं, बाकी जो पहले के एलिमेंट्स है उसके साथ कंपेयर करते हैं और उससे उसके प्रॉपर पोजीशन में प्लेस करते हैं। ओके, और एक और चीज़ यहाँ पे इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगर आपको याद रखनी है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दो नेस्टेड, दो लूप से वो भी नेस्टेड है, तो डेफिनेटली इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो है worst case time complexity big O of n square जो है वो होने वाली है। सो या दैट्स इट। अब हम Example की तरफ बढ़ते हैं। सो, यहाँ पे एक डेटा सेट हमने ऑलरेडी लिखा हुआ है, पांच एलिमेंट्स है यहाँ पे। तो हमारा n का वैल्यू यानी हमारा जो लेंथ होगा डेटा सेट का, so length of data set जो है वो हमारा क्या होने वाला है, फाइव होने वाला है। सो, अब हम इटरेशन शुरू करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया ये हमारा zeroth position, first position, second, third और ये हमारा फोर्थ पोजीशन। हमारा जो भी इटरेशन है वो हमारा फर्स्ट पोजीशन से शुरू होने वाला है। ओके, तो अब पहले पास में, पहले पास में हमारा जो पोज का वैल्यू है वो क्या है, पोज और आई दोनों का ही वैल्यू क्या है, वन है। ओके, और जो हमारा वैल्यू यानी ये आइथ पोजीशन में जो हमारा डेटा है यानी डेटा एट आई क्या है, एट है। ओके, अब बहुत ही सिंपल सा चीज़ है। अब हम क्या देखने वाले हैं, सी। सो अब अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हमारा पोज का वैल्यू जो है वो है वन। सो वाइल लूप याद रखिए, वाइल लूप को याद करिए। वाइल लूप में दो कंडीशंस थे, क्या थे कि जब तक आपका पोजीशन जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो है एज वेल एज आपका वैल्यू जो है वो less than the previous position वाला एलिमेंट, प्रीवियस पोजीशन वाला इंडेक्स, मतलब प्रीवियस पोजीशन में जो भी डेटा है उससे जब तक आपका वैल्यू छोटा है तब तक आपका लूप चलने वाला है। तो अब, अब अगर आप ध्यान से देखेंगे मेरा वैल्यू अभी क्या है, एट है, तो वो उसके प्रीवियस पोजीशन यानी pos minus one, one minus one यानी जीरोथ पोजीशन में जो भी एलिमेंट है उससे छोटा है। ओके, तो वैल्यू जो है वो प्रीवियस पोजीशन वाले एलिमेंट से छोटा है, एज वेल एज पोजीशन जो है हमारा वो भी ग्रेटर देन ज़ीरो है। ओके, सो हमारे दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रहे हैं। तो इसका सीधा सा मतलब क्या है, हम यहाँ पे क्या कर देंगे, इन दोनों को आपस में स्वैप कर देंगे। तो अब हमारा डेटा सेट जो है वो क्या हो जाएगा, कुछ इस तरीके से दिखेगा। यहाँ पे आ जाएगा एट, यहाँ पे आ जाएगा नाइन, फिर हमारा वन, फिर टू और फिर फाइव। ओके, सो यहीं पर अभी उसके बाद में हमारा पोस्ट का जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगा, एक डिक्रीज होगा, तो जो कि वन माइनस वन क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। अब वो वाइल लूप नहीं चलेगा क्योंकि उसमें पहला कंडीशन ही था कि पोजीशन का value should be greater than zero. अब पोजीशन ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं है, पोजीशन ज़ीरो हो गया है, तो वो कंडीशन नहीं सेटिस्फाई होगा, तो वो टर्मिनेट हो जाएगा। तो उसके साथ ही हमारा पहला पास खत्म होता है। अब हमारा आउटर फॉर लूप एक इटरेशन आगे बढ़ेगा। सो अब हमारा नेक्स्ट पास शुरू होगा। अब इस पास में जो हमारा आई है या हमारा पोज है वो क्या होने वाला है, टू होने वाला है। अब यहाँ पे रेफरेंस के लिए आप इसको नहीं देखोगे, इसको देखोगे, क्योंकि ये हमारा अपडेटेड डेटा सेट है। तो इसके नीचे मैं इंडेक्स लिख लेता हूँ ताकि कोई कन्फ्यूज़न ना हो। सो अब हमारा आई का वैल्यू जो है वो क्या है, टू है। अब वैल्यू यहाँ पे क्या है हमारा, वैल्यू यानी हमारा डेटा एट आई यानी सेकेंड पोजीशन में क्या डेटा है हमारा, वन। सेम वही चीज़ जो हम पहले करते थे। आपका पोज टू ग्रेटर देन ज़ीरो है, यस है। साथ में आपका जो वैल्यू है क्या वो pos minus one, pos two minus one यानी क्या वन, तो फर्स्ट इंडेक्स में जो एलिमेंट है उससे आपका वैल्यू वन छोटा है क्या, हाँ है। तो क्या करना है आपको, स्वैप कर देना है। तो स्वैप कर देंगे तो अभी हमारा नया डेटा सेट कुछ इस तरीके से दिखेगा। यहाँ पे एट है, यहाँ भी वन और नाइन आपस में क्या हो जाएंगे, स्वैप हो जाएंगे।
फिर फाइव हो जाएगा। अब पोज जो है वो एक कम होगा, तो अब पोजीशन का वैल्यू जो है, जो कि पहले टू था, अब वो क्या हो जाएगा, टू माइनस वन यानी क्या हो जाएगा वन। अगेन हमारा वो नेस्टेड वाला वाइल लूप चलेगा, वहाँ पे हम चेक करेंगे कि क्या हमारा पोजीशन ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो यस पोजीशन वन है जो कि ग्रेटर देन ज़ीरो है। अब अगर पोजीशन आपका ग्रेटर देन ज़ीरो है और साथ में आपका जो वैल्यू जो कि वन है, क्या वो less than pos minus one, pos क्या है अभी वन है, ये वाले डेटा सेट को हम देख रहे हैं, तो पोज आपका वन है, वन माइनस वन क्या हो जाएगा ज़ीरो, यानी आपको देखना है कि ज़ीरोथ पोजीशन में जो एलिमेंट है क्या उससे आपका वैल्यू छोटा है, तो हाँ छोटा है, तो इसका मतलब मुझे क्या करना है, स्वैपिंग करनी है। तो अब हमारा डेटा सेट कुछ इस तरीके से दिखने लगेगा। अब यहाँ पे स्वैप हो जाएंगे एलिमेंट, तो यहाँ पे आएगा वन, यहाँ पे आएगा एट, यहाँ पे आएगा नाइन, यहाँ पे आएगा टू और यहाँ पे आएगा five, zero one two three and four. अब हमारा पोजीशन का वैल्यू अगेन चेंज होगा, तो पोज पहले वन था, वन माइनस वन क्या हो जाएगा ज़ीरो। अब अगेन वो वाइल लूप चलेगा और अगेन देखेगा क्या वाइल मतलब position is greater than zero, तो डेफिनेटली नॉट, तो वाइल लूप टर्मिनेट हो जाएगा और हमारा ये वाला आउटर वाला फॉर लूप जो है वो भी ख़त्म हो जाएगा। अब वो एक एक इटरेशन और आगे बढ़ेगा। सो अब हमारा थर्ड पास जो है वो शुरू होगा। सो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा यहाँ पे हो क्या रहा है। बेसिकली क्या कर रहे हैं हम, जो भी हमारे पास का वैल्यू है उस पोजीशन में जो भी एलिमेंट है उससे हम हमारे प्रीवियस एलिमेंट के साथ कंपेयर करते करते जा रहे हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सेकंड पोजीशन में हमारे पास डेटा क्या था ना, वन था। उस वन को सबसे पहले हमने यहाँ पे इसके हिसाब से देखिए, वन को पहले हमने नाइन के साथ कंपेयर किया, क्योंकि वन जो है वो नाइन से छोटा था तो हमने स्वैपिंग कर दी। फिर अगेन वन को हमने एट के साथ कंपेयर किया, क्योंकि वन उससे भी छोटा है तो हमने अगेन क्या कर दिया, स्वैपिंग कर दिया, क्योंकि हम असेंडिंग में सॉर्ट कर रहे हैं। अगर आपको डिसेंडिंग में सॉर्ट करना है तो कंडीशन में जस्ट थोड़ा सा चेंज होगा, एरोस के चेंजेस हैं, अदरवाइज कुछ भी नहीं है। ओके, सो बेसिकली अगर हमें ये करना है, डिसेंडिंग में सॉर्ट करना है, तो वो जो value less than data pos minus one था तो value greater than data pos minus one कर देना है, उसके सिवा और कुछ चेंजेस नहीं होंगे। एनीवे हम आगे बढ़ते हैं, हम अब आगे बढ़ते हैं और अब हमारे पास थ्री शुरू होने वाला है। सो पास थ्री में अब यहाँ पर हमारा पोज का वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगा, पोज और आई दोनों का ही वैल्यू टू था इधर, तो इधर क्या होने वाला है थ्री। ये वाले डेटा सेट को हम रेफर करेंगे। ऑलवेज रिमेंबर sorting algorithms में आपको अपडेटेड डेटा सेट ही देखना है, सर्चिंग की तरह एक ही डेटा सेट को लेके नहीं बैठना है, क्योंकि यहाँ पे हम डेटा एलिमेंट्स को पोजीशंस चेंज कर रहे हैं, तो आप पुराना डेटा सेट देखेंगे तो आप गलत जाओगे सॉल्व करते वक्त। कंप्यूटर में तो ये मिस्टेक नहीं होगा क्योंकि आप कोड लिखते हो उधर। सो एनीवे पोज हमारा यहाँ पे थ्री है, तो अब हमारा डेटा एट पोज, या जैसे मैंने पहले लिखा है वैसे लिखूँ तो वैल्यू तो जो हमारा वैल्यू है वो होगा डेटा एट आई, और यहाँ हमारे आईथ पोजीशन में यानी थर्ड पोजीशन में कौन सा डेटा है, टू। तो हमारा वैल्यू जो है वो क्या है, टू। अब ये वाले डेटा सेट को देखना है आपको, पोजीशन का वैल्यू है three, pos greater than zero, yes. Value यानी हमारा जो टू है क्या वो लेसर है किससे, पोज माइनस वन, पोज क्या है हमारा थ्री, थ्री माइनस वन यानी टू। तो डेटा, डेटा के सेकेंड पोजीशन में जो भी एलिमेंट है, जो भी वैल्यू है, उससे हमारा वैल्यू आइथ पोजीशन वाला वैल्यू छोटा है क्या, यस है। तो यानी अगेन हमें क्या करना होगा, स्वैपिंग करना होगा। टू यहाँ आ जाएगा, नाइन यहाँ आ जाएगा, ओके बराबर। सो अब हमारा अपडेटेड डेटा जो है वो कुछ इस तरीके से दिखेगा डेटा सेट। तो यहाँ पहले वन होगा, फिर एट होगा, फिर यहाँ टू होगा, फिर नाइन होगा और फिर होगा हमारा फाइव। ओके, पोजिशनिंग दे देते हैं। अगेन अब हमारा क्या होगा, पोज का जो वैल्यू है वो कम हो जाएगा, तो pos will be equal to what, three minus one यानी टू। ओके, अब सेम चीज़ अगेन आपको क्या करना है, पोजीशन का वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है या नहीं देखना है, तो डेफिनेटली पोजीशन टू है जो कि ग्रेटर देन ज़ीरो है। और अब इस पोज माइनस वन यानी ये वाले पोजीशन में जो एलिमेंट है क्या वो लेसर देन वैल्यू, वैल्यू यानी हमारा टू, बराबर। तो eight is lesser than value, yes it is. So हम अगेन क्या कर देंगे, स्वैप कर देंगे इन दोनों को। तो अब हमारा नया डेटा जो है वो कुछ इस तरीके का दिखेगा। तो वन आएगा, फिर टू आएगा, फिर एट आएगा, फिर नाइन आएगा और फिर क्या आएगा, फाइव आएगा। ओके, अगेन हमारा पोस्ट का वैल्यू जो है वो क्या होने वाला है, डिक्रीज होने वाला है। तो टू था, टू माइनस वन क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब, अब यहाँ पे देखिए, या so pos is greater than zero, yes it is. तो वाइल लूप का ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है। दूसरा कंडीशन, अब हमारा पोज का वैल्यू क्या है, वन है। ओके, सो अब हमारा वैल्यू अभी भी क्या है, टू ही है। ओके, वैल्यू का वैल्यू जो है पास में एक ही बार निकलने वाला है। एनीवे वो वो एलिमेंट होता है जिससे हमें, जिसके साथ हम बाकियों को कंपेयर करते रहते हैं। ओके, तो अब शुरू करते हैं। पोज जो है वन है जो कि ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो डेफिनेटली फर्स्ट कंडीशन सेटिस्फाइड। दूसरा कंडीशन क्या कहता है कि आपका पोज माइनस वन, तो अभी पोज है वन, तो वन माइनस वन यानी ज़ीरो। तो ज़ीरोथ पोजीशन में जो डेटा है, ज़ीरोथ पोजीशन में जो डेटा है क्या वो ग्रेटर है किससे, आपके वैल्यू से। तो ज़ीरोथ पोजीशन में वन है, क्या वन आपके टू से वैल्यू से ज़्यादा है क्या? तो डेफिनेटली नहीं है। ओके, तो ये बात, तो यहाँ पे स्वैपिंग होगा क्या? नहीं होगा। आपका वाइल लूप के दोनों कंडीशन नहीं सेटिस्फाई हो रहे हैं, पहला तो हो रहा है, दूसरा नहीं हो रहा है। इसके चलते अंदर का जो पार्ट है वो नहीं चलेगा और यहाँ पे कोई भी स्वैपिंग परफॉर्म नहीं होगी।
सो, अब वाइल लूप जो है वो टर्मिनेट हो चुका है। सो एनीवे हमारा अंदर वाला लूप ख़त्म हो चुका है। सो अब हमारा आउटर लूप जो है वो एक स्टेप आगे बढ़ेगा, एक इटरेशन आगे बढ़ेगा। सो अब हम किस में एंटर करेंगे, हमारा लास्ट पास जो कि है लास्ट पास फोर। सो अब इस पास में पोस्ट का वैल्यू जो है या आई का जो वैल्यू है वो क्या होने वाली है, ये फोर होने वाला है। ओके, सो वैल्यू हमारा क्या होगा, वैल्यू होगा जो हमारा पोज पे या आई पे जो डेटा है, यानी फोर्थ पोजीशन में जो डेटा है कौन है वो, फाइव। अब सेम चीज़, is your pos greater than zero, yes it is. Pos जो है फोर है वो ग्रेटर देन ज़ीरो है, और साथ में जो आपका वैल्यू है, वैल्यू है क्या वो लेसर है पोज माइनस वन वाले एलिमेंट से, तो यस फाइव जो है वो छोटा है नाइन से, तो हम क्या करेंगे, स्वैप आउट कर देंगे, स्वैप इन कर देंगे। सो डेटा जो है वो हमारा अपडेट होके कुछ इस तरीके से दिखेगा, वन टू एट, थोड़ा कम एट, यहाँ पे आएगा फाइव और यहाँ पे आएगा नाइन। ओके, सो अब थोड़ा अच्छे से लिख लेता हूँ मैं, या एट। सो अब ये हमारा डेटा है। अब हमें इसे नेक्स्ट इटरेशन के लिए फॉलो करना है। अब पोज को हम एक काम करेंगे तो पोज जब हमारा अब क्या हो जाएगा, पोज माइनस वन यानी फाइव माइनस वन जो कि होगा फोर। सॉरी यहाँ पे मैंने मिस्टेक किया, ये है फोर, तो फोर माइनस वन जो कि क्या हो जाएगा थ्री। सो अब हमारा पोज का वैल्यू जो है वो है three. So is three greater than zero, तो yes three is greater than zero. और उसके साथ ही में पोज माइनस वन यानी थ्री माइनस वन कौन सा एलिमेंट है, थ्री माइनस वन होगा टू, तो second position data at two is greater than value और नॉट, वैल्यू का वैल्यू क्या है हमारा फाइव है। सो ये जो है ये इससे छोटा है, किससे, data at pos minus one से, तो डेफिनेटली हमें क्या करना होगा, स्वैप इन करना होगा। तो अब यहाँ पे हमारा नया डेटा जो है वो क्या हो जाएगा, वन टू, यहाँ ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, स्वैप आउट हो जाएंगे, तो फाइव एट और नाइन। ओके, सो अगेन हमारा पोस्ट का वैल्यू जो है वो क्या होगा, एक कम हो जाएगा, अभी थ्री था तो थ्री माइनस वन यानी क्या होगा टू। अच्छे से लिखूँ मैं तो pos is equals to pos minus one यानी थ्री माइनस वन, ये हो जाएगा आपका टू। सो अगेन सेम चीज़, अब हम इसे देखेंगे तो एक बार इसकी इंडेक्सिंग लिख लेता हूँ। So pos is greater than zero, okay, और वैल्यू इज लेस, वैल्यू हमारा है फाइव। अब data at pos minus one यानी फर्स्ट पोजीशन में क्या है टू। ओके, सो वैल्यू जो है क्या वो लेसर है हमारे data at pos minus one से, है क्या? ऑब्वियसली नहीं, क्योंकि डेटा एट पोज माइनस वन है टू और वैल्यू जो है वो है फाइव। तो एनीवे ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रहा है। तो क्योंकि ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रहा है तो आपका वाइल लूप यही टर्मिनेट हो जाएगा, इससे आगे नहीं बढ़ेगा। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो अब ये डेटा सेट जो है वो कम्प्लीटली क्या हो चुका है, सॉर्ट हो चुका है। So that's it. I think मैंने आपको पूरी तरीके से प्रोग्रामिंग लॉजिक के साथ एक एग्जाम्पल सॉल्व करके दिखाया है। बिल्कुल यही लॉजिक, या बोल सकते हो कि जो हमने Pseudo Code रेफर किया है सेम Pseudo Code को ही यूज़ करने वाले हैं हम हमारे पाइथन में कोडिंग के लिए। सो अगर आपको ये नहीं समझा है so I will definitely request कि आप एक बार रीप्ले करके देखिए और फिर आगे का कोडिंग वाला पार्ट जो है उसे समझिए ताकि आपको बेटर समझ में आए। सो Insertion Sort मेरे हिसाब से आपको समझ में आ चुका होगा। अब हम इसका एक मेन एडवांटेज और डिसएडवांटेज जो है वो डिस्कस कर लेते हैं। सो Insertion Sort का जो मेन एडवांटेज है कि ये काफ़ी हद तक सिंपल है, ईजिली आप इसे समझ सकते हैं, सिंपल कंपैरिजन्स के साथ है, ईजी टू इम्प्लीमेंट है। वहीं अगर आप इसके मेन डिसएडवांटेज डिस्कस करेंगे तो अगेन वो उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जाती है जो कि बिग ऑफ एन स्क्वायर है और ये जो लार्ज डेटा सेट्स है उसके लिए बिल्कुल भी सुटेबल नहीं है। सो आई होप आपको Insertion Sort का पूरी तरीके से आइडिया आ चुका होगा कि इसका मेन लॉजिक क्या है, इसे हम प्रोग्रामेटिकली कैसे इंप्लीमेंट करने वाले हैं, कैसे ये एल्गोरिदम फंक्शन करता है। Let's switch to the coding part.
So as you can see आप लोग को पाइथन का जो स्टैंडर्ड आईडीएल है वो दिख रहा है और अब हम इसमें Insertion Sort का कोड लिखेंगे। So without any further delay let's start. So हम पहले एक फंक्शन बनाएंगे Insertion Sort का, जिसके अंदर की कोर लॉजिक बिल्कुल वही होने वाला है जो मैंने आपको बोर्ड में समझाया है। So if you haven't watch that part तो प्लीज़ उससे पहले देखिए ताकि आपको जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो। फिर मैं यहाँ पे जो भी लिखूंगा आपको बेटर वे में समझ में आएगा। सो लेट्स स्टार्ट। पहले हम फाइल को सेव कर देते हैं। फाइल सेव एज, कोई भी लोकेशन में आप कर सकते हैं। मैं डेस्कटॉप में डेटा स्ट्रक्चर्स एंड प्रैक्टिकल्स नाम के फोल्डर में कोई भी नाम आप दे सकते हैं। मैं दे देता हूँ Insertion Sort. या ये पाइथन फाइल्स है तो डॉट पी वाई एक्सटेंशन के साथ सेव हो जाएगा। सो आप ऊपर यहाँ पे नाम देख सकते हैं, आपको Insertion Sort dot P Y दिख रहा है। So let's create a function def, नाम आप दे सकते हैं कुछ भी, मैंने दे दिया Insertion Sort. नाउ सी, बाकी के sorting एल्गोरिदम्स भी आपने देखे ही होंगे, अगर आपने नहीं देखा तो do check it out. So बाकी के प्रीवियस हमारे एल्गोरिदम्स के ही तरह हम यहाँ पर भी क्या पैरामीटर्स लेंगे। सो डेफिनेटली Insertion Sort, हमें सॉर्ट करना है, सो हमें क्या चाहिए होगा, डेटा सेट चाहिए होगा। So we have to specify that. So ये एक पैरामीटर लेगा जो कि क्या होगा, वो डेटा सेट जिसे कि हमें सॉर्ट करना है यूजिंग Insertion Sort via Insertion Sort.
So press colon press enter. So अब हमें क्या करना है, बिल्कुल वही स्टेप्स है जो मैंने आपको बोर्ड में समझाया है। तो सबसे पहले तो हम ये जो डेटा सेट है इसका जो लेंथ है हम एक वेरिएबल में स्टोर कर देंगे, से n। So n is equals to len of data. So data basically आपका एक लिस्ट होगा of all those unsorted elements. तो उनका जो हमारा लेंथ है या उनका जो लेंथ है उसे हमने ये एन नाम के वेरिएबल के अंदर जो है क्या कर दिया, असाइन कर दिया है, स्टोर कर दिया है। ओके, तो नाउ अब जब जैसे मैंने बताया था आप लोगों की हमारे पास यहाँ पे दो लूप्स होंगे, आउटर लूप अगेन हमारे पासेस के लिए, इनर लूप हमारे कंपैरिजन्स के लिए। सो, बिल्कुल वैसे ही लॉजिक के साथ हमें जाना है। सो लेट्स स्टार्ट. सो सबसे पहले तो हमारा फॉर लूप आने वाला है। So for I in range, कहाँ से कहाँ तक मैंने कहा था, यहाँ पे ज़ीरो नहीं है, again you need to remember this. यहाँ पे वन से लेके हम एन तक इटरेट करने वाले हैं। तो बेसिकली एन यानी हमारा ये जो लेंथ ऑफ डेटा सेट है वो, सो और रेंज फंक्शन हमने यूज़ किया है। सो जब हमारा सेकंड पैरामीटर एन है, सो जो लूप है वो वन से लेके एन माइनस वन तक इटरेट करेगा। सो एज्यूम कि अगर एन का वैल्यू सिक्स है तो जो हमारा लूप है वो वन से लेके फाइव तक चलेगा, one two three four five, इन पांच वैल्यूज पे वो इटरेट करेगा। ओके, सो यहाँ पे हम कोलन देते हैं एंड प्रेस एंटर। जैसे कि मैंने कहा था, सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, वैल्यू नाम का एक वेरिएबल लेते हैं और उसके अंदर हमारे आईथ पोजीशन में जो भी वैल्यू है, जो भी डेटा है, उसे हम क्या करते हैं, स्टोर कर देते हैं वैल्यू नाम के वेरिएबल के। ओके, सो अगर आई का वैल्यू वन है तो इस डेटा सेट के अंदर वनथ पोजीशन यानी फर्स्ट पोजीशन में जो भी डेटा है उसे हम वैल्यू के अंदर स्टोर करते हैं। Okay, so let's do that. So हम यहाँ पे लेते हैं data at data at I. Okay, file को साइमल्टेनियसली हमें सेव करते रहना है, control S. Now next thing हमें क्या करना है, हमें हमारा जो पोजीशन है जो कि यहाँ पर आई है उसे हमें एक और वेरिएबल में ले लेना है क्योंकि हमें आगे रेफरेंसिंग में काम आने वाला है। So pos is equals to I. Okay, या सो नाउ सी ये वेरिएबल आई जो है इसका वैल्यू हम पोज में क्यों स्टोर कर रहे हैं ना सी आगे जाके हमें बैक ट्रैकिंग करनी है, मतलब पीछे से इटरेशन, पीछे साइड में या उल्टे डायरेक्शन में हमें इटरेशन करना है on the basis of I का वैल्यू। आई का वैल्यू फॉर एग्जांपल अगर थ्री है तो मुझे थ्री फिर मतलब थर्ड पोजीशन फिर सेकंड पोजीशन फिर फर्स्ट पोजीशन में इटरेट करना है। सो, ये इटरेशन करना है तो अब आई का वैल्यू डायरेक्टली अफेक्ट ना हो इसलिए हमने उसे एक और वेरिएबल पोज पर स्टोर है सो दैट हम पोज को चेंज कर सके और उसका असर डायरेक्टली आई के ऊपर ना हो, क्योंकि कभी कभी हमें आई की ज़रूरत पड़ सकती है फॉर एक्सेसिंग डेटा और एनीथिंग एल्स इस पे। So that's a better practice. अब हमें क्या करना है, बेसिकली जो भी मेरे आई पोजीशन में डेटा है उससे मैं अपने प्रीवियस पोजीशंस के जो डेटा है, इस डेटा सेट के जो प्रीवियस पोजीशंस के डेटा है उनके साथ कंपेयर करूँगा और अकॉर्डिंगली जो भी सुटेबल पोजीशन होगा वहाँ पर ये आईथ पोजीशन का जो डेटा है वहाँ पे सेट करना है। सो, उसके लिए हम एक वाइल लूप यूज़ करने वाले हैं। So let's write it. So while see दो कंडीशंस है, एक आपका position should be greater than zero, आपका करंट पोज का value should always be greater than zero, and उसके साथ ही में आपका जो वैल्यू जो कि आपके करंट आईथ पोजीशन का डेटा है that should be lesser, should नहीं बोलूँगा, अगर वो less than data at pos minus one यानी प्रीवियस पोजीशन। सो क्या कहा जा रहा है इस कंडीशन में कि आपका पोजीशन जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो अगर है और साथ में एंड हमने यूज़ किया एंड ऑपरेटर, तो दोनों कंडीशन ये वाला भी और ये वाला भी, ये पोज ग्रेटर देन ज़ीरो ये वाला कंडीशन प्लस ये value less than data at pos minus ये वाला कंडीशन, अगर दोनों सेटिस्फाई हो रहे तो ये लूप एग्जिट। सो अगर आपका पोजीशन ग्रेटर देन ज़ीरो है एज वेल एज आपका जो वैल्यू है that is lesser than data at pos minus one. So अगर अभी मेरा पोजीशन से फॉर एग्जांपल थ्री है और वहाँ पर डेटा है फाइव और उसका जो प्रीवियस पोजीशन यानी मान लीजिए सेकंड पोजीशन में डेटा है, मतलब डेटा सेट के सेकंड पोजीशन में से एलिमेंट है टेन। सो मान लेते हैं कि वैल्यू जो है वो क्या है, आई का वैल्यू अगर अभी थ्री है तो वैल्यू जो है वो क्या होने वाला है, थर्ड पोजीशन का डेटा। ओके, हमने यहाँ पे वही रखा है ना डेटा एट थर्ड, तो क्या होगा वो डेफिनेटली फाइव होगा। सो, अगर वो वैल्यू यानी जो फाइव है अगर वो छोटा है किससे, उसके प्रीवियस पोजीशन वाले डेटा से। सो प्रीवियस पोजीशन में वाले सेकंड पोजीशन में मैंने बोला टेन है, तो definitely five is lesser than ten. So in that case अभी आपको दिख रहा है सामने कि जो सेकंड पोजीशन वाला डेटा है वो डेफिनेटली बड़ा है हमारे करंट पोजीशन। तो हमें क्या करना होगा, हमारे करंट पोजीशन वाला डेटा यानी जो वैल्यू है उसे वहाँ सेट करना। सो अब हम क्या करेंगे, इसके लिए स्वैप का लॉजिक लिखेंगे। तो स्वैप के लिए वही हम टेम्प्रेरी वेरिएबल वाला लॉजिक यूज़ करेंगे, बट यहाँ पे हमें टेम्प वेरिएबल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा जो करंट पोजीशन का डेटा है वो ऑलरेडी वैल्यू नाम के एक वेरिएबल में स्टोर्ड है। सो हम उसे यूज़ करेंगे। तो अब हमें क्या करना है, सिंपली हमारे करंट पोजीशन मतलब इसकी डेटा एट पोज हम वहाँ पे क्या कर देंगे, या so data at pos will be equal to position वाले, मतलब डेटा एट पोज हम वहाँ पे कौन से वेरिएबल कौन से वैल्यू को स्टोर करेंगे, हमारे प्रीवियस पोजीशन वाले डेटा। तो डेटा एट पोज माइनस वन मतलब प्रीवियस पोजीशन में जो टेन था उससे हमने अभी करंट वाले पोजीशन में रख दिया, और वो प्रीवियस पोजीशन में हम क्या करेंगे, हमारे करंट वैल्यू को स्टोर करेंगे। So data at pos minus one pos minus one will be equal to one missing है, Pos minus one will be equal to data at, sorry data at use करने की ज़रूरत ही नहीं है, वहाँ पे क्या स्टोर कर देंगे, स्टोर कर देंगे, वैल्यू स्टोर कर देंगे। ओके, तो अब आपको समझ में आया होगा, अगर आपके प्रीवियस पोजीशन वाला जो डेटा है वो आपके करंट पोजीशन वाले डेटा से बड़ा है, या आप बोल सकते हो करंट पोजीशन वाला जो डेटा है वो आपका छोटा है आपके प्रीवियस पोजीशन से, तो हमें सिंपली क्या करना है, आपके प्रीवियस पोजीशन में आपके करंट वाला पोजीशन का जो डेटा है यानी जो वैल्यू है उसे आपको स्टोर कर देना है। अगर आपको कंफ्यूजन है डोंट वरी, हम लोग इसे डायग्रामेटिकली भी समझने वाले हैं, तब आपका सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब हमें क्या करना होगा, हमने स्वैपिंग कर लिया, तो अब हमें क्या करना होगा, हमारे पोजीशन को कम करना होगा, यानी पोज को हमें क्या करना होगा, डिक्रीमेंट देना होगा। So pos will be equal to pos minus one. So अब इसके चलते क्या हो जाएगा, इसके चलते अगर अभी आपका पोज का वैल्यू थ्री था तो अभी वो क्या हो जाएगा, टू बन जाएगा। अब अगेन यही लूप आपका चलेगा। आपका जो पोज है अभी मान लीजिए टू है तो ग्रेटर देन ज़ीरो है, हाँ, तो अब हम चेक करेंगे कि हमारा जो आइथ पोजीशन वाला डेटा जो वैल्यू था क्या वो lesser than data at pos minus one. Pos अभी यहाँ पे पोज का वैल्यू टू है तो टू माइनस वन क्या हो जाएगा, वन। तो अब हम देखेंगे कि जो हमारा वैल्यू है वो फर्स्ट पोजीशन वाले डेटा से छोटा है या नहीं। अगर छोटा है तो वो वहाँ जाए, अगर नहीं है तो नहीं जाए। ओके, सो अगर नहीं है, ये वाला कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगा, तो डेफिनेटली दोनों कंडीशन हमारे सेटिस्फाई नहीं होंगे, तो एंड ऑपरेटर सेटिस्फाई नहीं, एंड ऑपरेटर का काम अब जानते हैं दोनों सेटिस्फाई होना चाहिए, तो अगर नहीं हो रहे दोनों सेटिस्फाई तो लूप आपका ब्रेक हो जाएगा। लेकिन अगर आपका जो वैल्यू है जो कि आइथ पोजीशन वाला डेटा है, अगर वो लेसर देन रहेगा फर्स्ट पोजीशन के डेटा से, तो अगेन वही स्वैपिंग होगा, फर्स्ट पोजीशन में आपका वैल्यू चला जाएगा और फर्स्ट पोजीशन का डेटा आपका करंट पोजीशन यानी सेकंड पोजीशन में आ जाएगा। फिर अगेन वही जीरो पोजीशन वाले के साथ कंपैरिजन होगा। ना यहाँ पर पोज का वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो लेने की ज़रूरत क्यों थी, पोज मतलब see now one thing, now see मान लीजिए कि आपका पोज का वैल्यू जो है वो अभी क्या है, वन है। ओके, सो अभी वैल्यू जो भी है, जो भी होगा वैल्यू आइथ पोजीशन वाला डेटा, हम देखेंगे कि क्या वो lesser than data at pos यानी वन माइनस वन यानी ज़ीरो। तो बेसिकली मैं अभी यहाँ पर वैल्यू को कंपेयर कर रहा हूँ जीरो पोजीशन वाले डेटा से। ओके, तो एनीवे जीरो पोजीशन यानी जो कि डेटा सेट का पहला पोजीशन है उसके डेटा को मैं यहीं कंपेयर कर ले रहा हूँ जब मेरा पोस्ट का वैल्यू वन होगा। Now in that case requirement ही नहीं है मुझे जीरो पोजीशन में जाने की, क्योंकि अगर पोस्ट का वैल्यू ज़ीरो होगा तो ज़ीरो माइनस वन क्या हो जाएगा, माइनस वन, और डेटा ऑफ माइनस वन आएगा यहाँ पर, तो डेटा ऑफ माइनस वन आएगा तो डेफिनेटली हमें एरर आएगा। क्यों? क्योंकि इंडेक्स आउट ऑफ बाउंड्स होगा।
डेटा सेट का जो इंडेक्स है वो एनीवे ज़ीरो से शुरू होने वाला है, तो अगर डेटा ऑफ माइनस वन हम देंगे तो हमें एरर आएगा। इसलिए यहाँ पर एक कंडीशन स्पेसिफाई करना ज़रूरी है कि pos should be greater than zero. Okay, so I hope आपको समझ में आया होगा यहाँ पे क्या हो रहा है। कुछ नहीं हो रहा है, हम आईथ पोजीशन वाले डेटा को वैल्यू पर स्टोर कर रहे हैं और हम उस वैल्यू को हमेशा क्या कर रहे हैं, कंपेयर करते करते जा रहे हैं प्रीवियसली, मतलब बैकवर्ड मैनर में हमारे प्रीवियस पोजीशंस के डेटा के साथ। तो जैसे कि मैंने आपको डेफिनेशन में बताया था कि एक सॉर्टेड सब एरे हम मेंटेन करते हैं और हम हमारे वैल्यू को उल्टे वे में उस सॉर्टेड सब एरे के एलिमेंट्स के साथ क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं इस लूप के थ्रू। ओके, तो वो कंपैरिजन चल रहा है। द मोमेंट ये वाला कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगा, ओके, कि जब भी आपका जो वैल्यू है आपके प्रीवियस पोजीशन वाले डेटा से जो है वो क्या होएगा, छोटा नहीं होगा। ओके, तो इन दैट केस ये लूप यहीं टर्मिनेट हो जाए। अगर वो छोटा होगा तो ये वहाँ जाएगा और उस पोजीशन का डेटा करंट वाले पोजीशन में आ जाएगा। ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा। और अगर कुछ भी डाउट है तो हम डायग्रामेटिकली समझेंगे तभी पक्का क्लियर होगा। अब ये लूप के ख़त्म होने के बाद, नेस्टेड वाइल लूप के एक रन होने के बाद आपको आपका सॉर्टेड डेटा सेट, मतलब ये पूरा नेस्टेड लूप के ख़त्म होने के बाद अगर आई का वैल्यू इंक्रीमेंट होगा, ऐसे ही एक पूरा इंक्रीमेंट होते होते कहाँ तक जाने वाला है, एन माइनस वन तक जाने वाला है। एंड फाइनली जब ये पूरा आउटर फॉर लूप जो है, पासेस वाला फॉर लूप जो है वो भी ख़त्म हो जाएगा रन होके, तब आपको आपका सॉर्टेड डेटा सेट मिल जाएगा। और हमें यहाँ पे क्या कर देना है, हमारे फंक्शन को सॉर्टेड डेटा सेट को रिटर्न कर देना है। So return data, data set के अंदर ही हम सॉर्टिंग परफॉर्म कर रहे हैं, हम और कोई अलग से वेरिएबल यूज़ नहीं किया है सॉर्टेड डेटा सेट को स्टोर करने। तो जो हमें डेटा मिला था, डेटा सेट मिला था, उसी में ही हम सॉर्टिंग परफॉर्म कर रहे हैं। Okay, so that's it. So main core logic जो है वो हमारा लिख के हो चुका है। फाइल को सेव कर देना है, साइमल्टेनियसली करते रहिएगा, अदरवाइज पावर फेलियर इश्यूज की वजह से डेटा लॉस हो सकते हैं। सब हम उसे डायग्रामेटिकली समझते हैं।
तो एज यू कैन सी आप लोग को स्क्रीन के ऊपर एक पूरा डायग्राम दिख रहा है जिसके अंदर कि मैंने पूरा Insertion Sort Algorithm को परफॉर्म करके एक डेटा सेट को सॉर्ट किया है। सो नाउ यहाँ पर ये जो दिया हुआ है ऊपर, ये है हमारा डेटा, ओके, जिसका लेंथ की एन का वैल्यू जो है, इसका लेंथ है वो क्या है, सिक्स है। सो, अब हमें इसे, इस डेटा सेट को सॉर्ट करना है यूजिंग Insertion Algorithm. तो डेफिनेटली हम Insertion Sort वाले मेथड को कॉल करेंगे और हम इस पैरामीटर के तौर पे हमारा ये वाला जो डेटा सेट है ये पास ऑन करेंगे। डेटा सेट के एलिमेंट्स कुछ थ्री ऐसे हैं, three two one four six five, जो कि अनसॉर्टेड ऑर्डर में है। मैं, मुझे इसे असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है। तो पहले तो हम एन कैलकुलेट करेंगे, जो कि बेसिकली क्या होने वाला है, लेंथ ऑफ द डेटा, जो कि क्या है, सिक्स है।
सो, अभी ये आउटर लूप चलेगा, तो for I in the range one to N, N का वैल्यू है हमारा सिक्स, हम रेंज फंक्शन यूज़ कर रहे हैं, तो वन कॉमा सिक्स। तो एनीवे जो अगर हम यहाँ पे सिक्स देते हैं तो वो कहाँ से कहाँ तरफ चलेगा, वन से लेके सिक्स तक नहीं, सिक्स से एक कम यानी फाइव तरफ चलेगा। इसलिए आप देख सकते हो कि हमारा जो फॉर लूप है I is equals to one, I for I is equals to two, for I is equals to three, for I is equals to four और for I is equals to five, यानी पाँच इटरेशन जो है वो परफॉर्म कर रहा है। नाउ इन ईच इटरेशन हम कर क्या रहे हैं वो आप हम देखते हैं। तो जब आई का वैल्यू वन है तब सबसे पहले तो हम क्या कर रहे हैं, वैल्यू वैल्यू निकाल के स्टोर कर रहे हैं। तो सबसे पहले वैल्यू के अंदर हम क्या करें, डेटा एट आई। अभी आई का वैल्यू क्या है, वन है। सो अब ये वाले डेटा सेट को हम रेफर कर रहे हैं, ओके, पहला वाला डेटा सेट क्योंकि हम स्टार्ट में हैं। So value will be what, data at I. तो आई यानी फर्स्ट पोजीशन में, फर्स्ट पोजीशन में देख के बताइए कौन सा डेटा है, इधर ही है टू। तो वैल्यू का वैल्यू का जो वैल्यू है वो क्या होने वाला है, टू होने वाला है। पोस्ट का वैल्यू क्या होने वाला है, आई ई होने वाला है। तो एनीवे हमारा आई का वैल्यू वन है, सो हमारा पोस्ट भी क्या हो जाएगा, वन। तो अभी जो मैंने वाइल लूप के कंडीशन बताए थे वही यहाँ पे जो मैंने नंबरिंग दी है वाइल लूप के इटरेशन से कितना इटरेशन जा रहा है। तो पहला इटरेशन वाइल लूप का, तो हम यहाँ पे चेक करेंगे। सबसे पहले तो हमें data at pos minus one चाहिए। तो नाउ सी, अब पोज का वैल्यू है one, okay, so pos data at pos minus one यानी वन माइनस वन यानी ज़ीरो। तो डेटा एट ज़ीरो क्या है, डेटा एट ज़ीरो पोजीशन क्या है, थ्री है। तो डेफिनेटली यहाँ पे data at pos minus one जो है वो क्या आ गया, थ्री आ गया। तो अभी सी क्या हमारा पोज, पोज का वैल्यू क्या है, वन। तो इज पोज ग्रेटर देन ज़ीरो, तो definitely yes one is greater than zero. और साथ ही में हमारा जो वैल्यू है जो कि टू है, क्या वो lesser than data at pos minus one है? तो data at pos minus one हमें क्या मिला इधर, थ्री मिला है। Data at pos minus one हमें इधर ही क्या मिला है, थ्री, और वैल्यू हमारा क्या है, two. So two is lesser than three, तो डेफिनेटली येस। तो दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रहे हैं, हमारा पोजीशन जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो भी है और जो हमारा वैल्यू है that is lesser than data at pos minus one. Okay, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, स्वैप कर देंगे और हमारे पोजीशन के वैल्यू को हम डिक्रीमेंट करेंगे। यहाँ पर जो लॉजिक लिखा हुआ है इससे। तो अभी हम जब स्वैप करेंगे तो क्या हो जाएगा, नाउ सी, अब यहाँ पे <clears throat> तो डेटा एट पोज, पोज का वैल्यू क्या है हमारा वन। तो हम फर्स्ट पोजीशन में, फर्स्ट पोजीशन में यानी ये वाले पोजीशन में क्या करेंगे, देखिए पोज माइनस वन यानी जीरोथ पोजीशन वाले डेटा को शिफ्ट किया, तो यहाँ पे जीरोथ पोजीशन में थ्री था, अब वो फर्स्ट पोजीशन में आ गया है। अब हम क्या करेंगे, हम हमारे data at pos minus one वाले पोजीशन यानी ये वाला जीरोथ पोजीशन जो है, यहाँ पे पोज का वैल्यू क्या है वन, तो data at pos minus one यानी वन माइनस वन, पोज का वैल्यू वन है तो वन माइनस वन यानी जीरो, तो डेटा एट जीरो में हम क्या सेट कर देंगे, हमारे वैल्यू को सेट कर, तो जीरो पोजीशन में हमारा वैल्यू यानी टू आ चुका है। तो अब आप देख सकते हो ये वाले डेटा सेट और ये वाले डेटा सेट में क्या फ़र्क है। सो यहाँ पे अभी जीरो पोजीशन में टू आ चुका है, यहाँ पे फर्स्ट पोजीशन में थ्री आ चुका है।
तो अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे हमने पोस्ट को डिक्रीज़ किया है तो पोस्ट का वैल्यू अब क्या हो चुका है, ज़ीरो। सो अब ये वाइल लूप अगेन चलेगा, ये चेक करेगा कि क्या पोस्ट ग्रेटर देन ज़ीरो है। अब पोस्ट का वैल्यू ज़ीरो है तो zero is not greater than zero, greater than equal to होता है यहाँ पे तो चल जाता है, pos is greater than zero होना चाहिए। तो पोस्ट का वैल्यू ज़ीरो है, zero is not greater than zero, तो इसलिए ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगा। सो एनीवे दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे एंड ऑपरेटर है। So in this loop will terminate after first iteration. Okay, so अब ये लूप जैसे ही ख़त्म होता है तो हमारा आई जो है वो आगे बढ़ेगा नेक्स्ट इटरेशन की तरफ। उससे पहले अगर आप डेटा सेट को ध्यान से देखेंगे, सो फर्स्ट पास के बाद हमें एक सॉर्टेड एलिमेंट मिल चुका है, या आप बोल सकते हो आई का वैल्यू वन है तो फर्स्ट पोजीशन तक, फर्स्ट पोजीशन तक जितने भी एलिमेंट्स है वो सॉर्टेड है। तो ये अभी हमारा सॉर्टेड सब एरे है, हम ऐसा बोल सकते हैं। अब हम आते हैं हमारे नेक्स्ट इटरेशन की तरफ, आई के आउटर लूप के नेक्स्ट इटरेशन की तरफ। So where I is equals to two, अब आई का वैल्यू है टू, तो एनीवे हमारा वैल्यू जो है वो क्या होगा, see always refer the updated data set, क्योंकि हम एक ही डेटा सेट में चेंज कर रहे हैं। सो, अब हम ये वाले डेटा सेट को नहीं बल्कि ये वाले डेटा सेट को रेफर करेंगे हमारे नेक्स्ट इटरेशन के लिए। सो, अभी वैल्यू जो है वो क्या होने वाला है, डेटा एट आई, आई का वैल्यू है टू। सो सेकेंड पोजीशन में यहाँ पे कौन सा वैल्यू, कौन सा डेटा है, वन है, सो वो होगा हमारा वैल्यू का value. So value will be one. अब पोस्ट का वैल्यू एनीवे आई ही होता है, सो ये हो जाएगा टू। अब सेम वही चीज़, क्या हमारा पोस्ट ग्रेटर देन ज़ीरो है, पोस्ट का वैल्यू टू है, so yes it is greater than zero. और साथ में हमें ये भी देखना है कि क्या हमारा वैल्यू जो है, अभी हमारा वैल्यू क्या है वन, सो वन जो है क्या वो लेसर देन, क्या वो छोटा है data at pos minus one. Pos का वैल्यू क्या है टू, तो टू माइनस वन, ओके, तो data at two minus one यानी डेटा एट वन, तो डेटा एट वन क्या है, ऊपर वाला डेटा सेट देखिए, डेटा एट वन क्या है, थ्री है। Okay, so data at one is three. So अब आप कंडीशन देखिए, pos is greater than zero as well as our value is, मतलब one is lesser than data at pos minus one, यानी वन जो है वो अपने पिछले पोजीशन वाले डेटा से क्या है, छोटा है। So anyway what we have to do, हमें स्वैप करना होगा। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने वन और थ्री को आपस में क्या कर दिया है, स्वैप कर दिया है। ओके, सो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, हमें जब भी नेक्स्ट एलिमेंट मिल रहा है हम उसे हमारे सॉर्टेड सब एरे में कंपैरिजन करते हैं, और अगर वो छोटा है, क्योंकि हम असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर रहे हैं तो हम छोटा ही देखेंगे। अगर वो किसी से छोटा है तो हम उसे क्या करते हैं, उसके आगे शिफ्ट करते हैं, यानी स्वैपिंग करते हैं। अगर वो छोटा नहीं है सो एज इट इज़ उसी प्लेस में रहेगा। उसका भी एग्जाम्पल आगे के इटरेशंस में हम देखेंगे।
सो यहाँ पर वन और थ्री जो है वो क्या हो जाएंगे, आपस में स्वैप हो जाएंगे और हमारा पोस्ट का वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगा, अगेन क्या होने का, इस वाले लाइन की वजह से एक डिक्रीज हो जाएगा। सो पोस्ट का value will be two minus one which will be one. Okay, अब अगेन ये लूप चलेगा, वाइल लूप, वो चेक करेगा कि क्या पोस्ट ग्रेटर देन ज़ीरो है, येस, अभी पोस्ट का वैल्यू वन है, ज़ीरो नहीं है। यहाँ पर तो ज़ीरो हो गया था इसलिए हम अटक गए, पर अभी भी पोस्ट का वैल्यू यहाँ पे क्या है, वन है। So pos is greater than zero. अब वैल्यू क्या है, वैल्यू अभी भी हमारा वन ही है। रिमेंबर वैल्यू अब एवरी टाइम नहीं चेंज होता है, हर आई मतलब पास वाले लूप में एक बार वैल्यू आता है। So value is lesser than data at pos minus one. अभी हमारा पोज क्या है, वन, तो pos minus one will be what, zero. तो data at pos minus one यानी डेटा एट ज़ीरो क्या है, हम अपडेटेड डेटा सेट देखेंगे ये वाला। तो यहाँ पे अभी क्या है, data at zero position, anyway it is two. So अभी पोज का वैल्यू क्या है, वन है। तो अभी बताओ pos is greater than zero, yes pos is greater than zero, ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है। अब वैल्यू यानी हमारा जो वन है क्या वो lesser than data at pos minus one, तो yes data at pos minus one two है। यानी अभी जो करंटली हमारा जो वैल्यू है वो अपने पिछले पोजीशन वाले डेटा यानी टू जो है उससे क्या है, छोटा है, बराबर। तो हमें क्या करना होगा, स्वैपिंग करनी होगी और पोस्ट का वैल्यू डिक्रीज करना होगा, वही हमने यहाँ पे किया है। तो स्वैप कर देना है और पोस्ट का वैल्यू कम कर देना है। सो अभी अगर आप देखेंगे तो अभी वन जो है वो यहाँ पर इससे छोटा था, इसलिए अब वन भी इसके साथ क्या हो जाएगा, स्वैप हो जाएगा। सो वन जीरो पोजीशन में आ जाएगा, टू फर्स्ट पोजीशन में आ जाएगा। सी यहाँ पर अभी मैंने इसको चेंज करके लिखा है। ओके, तो अभी अगर आप ध्यान से देखेंगे वन जो था आई वाला iteration, I is for I is equals to two वाले इटरेशन से पहले सेकंड पोजीशन में था, तो हमने पहले उससे हमारा सॉर्टेड लिस्ट जो था उसे कंपेयर किया, वो थ्री से छोटा था इसलिए वो थ्री के जगह में आया, फिर वो टू से भी छोटा था इसलिए टू के जगह में आया। तो इस तरीके से स्वैपिंग हो रही है। अभी पोस्ट का वैल्यू कम हो चुका है, पोस्ट का वैल्यू ज़ीरो है, अगेन ये वाला वाइल लूप चलेगा, ये चेक करेगा कि क्या पोस्ट ग्रेटर देन ज़ीरो है, anyway pos is not greater than zero, आगे चेक वो करेगा ही नहीं, ये लूप जो है यहीं पर टर्मिनेट हो जाएगा। तो एनीवे इसके बाद में ये फॉर वाला जो लूप है ये भी एक स्टेप आगे बढ़ेगा। अब इस स्टेप के बाद I is equals to two वाला जो हमारा पास है, इसके बाद अब आप देखेंगे सेकेंड पोजीशन पर, क्योंकि आई का वैल्यू टू था, तो अभी सेकेंड पोजीशन तक आपको जितने भी एलिमेंट्स मिल रहे हैं वो सारे जो है वो क्या है, सॉर्टेड है। ओके, अब आप देखिए वन टू थ्री, यही Insertion Sort है। हमने वन मिला था, हमने उसे हमारे सॉर्टेड सब एरे के साथ कंपेयर किया और उसे उसके अप्रोप्रिएट पोजीशन में डाला। अब आगे जो भी एलिमेंट आएगा उससे भी हम हमारे सॉर्टेड सब एरे के साथ कंपेयर करेंगे और उसके अप्रोप्रिएट पोजीशन में डालेंगे। ओके, सो अब हम नेक्स्ट इटरेशन की तरफ आगे बढ़ेंगे। नाउ सी, अब हम हमारे नेक्स्ट पास और नेक्स्ट पास में जाएंगे जो कि है I is equals to three. So again same चीज़, हमें हमारा अपडेटेड डेटा सेट देखना है। तो value will be what, data at three. तो डेटा एट थ्री जो है वो क्या है, एनीवे इट इज़ फोर।
ओके, नाउ पोस्ट का वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगा, पोस्ट इज एनीवे जो भी हमारा आई होता है वही होता है, तो पोस्ट का वैल्यू होगा थ्री और हमारा वैल्यू यानी डेटा एट थ्री जो है वो क्या है, फोर। अभी वाइल लूप चलेगा। So pos is greater than zero, yes pos is greater than zero. अब वैल्यू जो है सबसे पहले हम डेटा एट पोज माइनस वन निकालते हैं, तो data at pos minus one, pos है थ्री, ओके, तो थ्री माइनस वन यानी टू, तो data at two, data at two जो है वो क्या होने वाला है, अपडेटेड डेटा सेट देखना है, ये वाला ऊपर वाला डेटा सेट नहीं। अगर आप उन्हें ऐसा प्रॉपर वे में नहीं चाहेंगे तो आपको इम्प्रॉपर रिजल्ट से मिल सकता है, तो आपको हमेशा अपडेटेड डेटा सेट देखना है। तो data at two, data at या तो डेटा एट टू जो है वो क्या है, थ्री है। ओके, सो नाउ सी हमारा पोज इज थ्री, तो three pos is greater than zero as well as, आप देख दूसरा कंडीशन देखिए, दूसरा कंडीशन क्या है, value should be less than data at pos minus one. So value is our four, तो क्या फोर जो है वो लेस देन थ्री है डेटा एट पोज माइनस वन? नहीं, पिछले पोजीशन में जो भी डेटा है, अभी हमारा करंट पोजीशन जो है पोज जो है वो है फोर थ्री, सॉरी हमारा जो करंट पोज है वो है थ्री और उसका जो वैल्यू है वो है फोर। सो करंट पोजीशन में जो हमारा डेटा है वो हमारे पिछले पोजीशन वाले डेटा से बड़ा है, छोटा नहीं है। Our value is not lesser than data at pos minus one, four is not lesser than three. तो अब हमें स्वैपिंग करना ही नहीं है और एनीवे ये कंडीशन सेटिस्फाई हो ही नहीं रही है। तो जब ये कंडीशन सेटिस्फाई हो ही नहीं रही है तो हम ये अंदर घुसेंगे ही नहीं वाइल लूप का, वाइल लूप यहीं टर्मिनेट हो जाएगा क्योंकि हमने यहाँ एंड ऑपरेटर लगाया हुआ है। तो इसके चलते ये वाला इटरेशन यहीं रुक जाएगा, data set as it is ही रहेगा। अब हमारा आई जो है वो नेक्स्ट स्टेप की तरह, और आप अगर देखेंगे ध्यान से तभी भी फोर है आ रहा है, मतलब थर्ड पोजीशन में फोर आ रहा है। तो एनीवे इसके पहले के जो भी सारे डेटाज है, अभी आप देखिए ध्यान से, फोर के पहले थ्री से कंपैरिजन हुआ, थ्री जो है वो एनीवे क्या है, छोटा है किससे, फोर से। तो क्योंकि हमारा ये जो डेटा सेट है ये पहले से ही सॉर्टेड है, हमें बाकियों के साथ इसको कंपेयर करने की, फोर को बाकियों के साथ कंपेयर करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि अगर फोर थ्री से बड़ा है तो एनीवे वो बाकियों से भी बड़ा ही होने वाला है, क्योंकि ये ऑलरेडी सॉर्टेड है, वन टू थ्री ये पहले से ही सॉर्टेड है, प्रॉपर ऑर्डर में है। अगर फोर थ्री से बड़ा है तो anyway it is going to be bigger than one and two. Okay, तो इसलिए आगे कंपैरिजन की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। सो इटरेशन फोर के बाद, sorry I is equals to three के बाद हमारा ये, ये चार जो है वन टू थ्री फोर, ये इतना हमारा क्या है, सॉर्टेड सब एरे। ओके, धीरे धीरे जैसे जैसे आप प्रोसीड करोगे आपके पासेस बढ़ते बढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे सॉर्टेड का साइज़ बढ़ेगा, अनसॉर्टेड का साइज़ जो है वो कम होते होते जाएगा। ये हमारे अनसॉर्टेड। एनीवे, और I is equals to four, अब हम चलते हैं आई का वैल्यू फोर यानी फोर्थ पास में अगेन यहाँ पे डेटा एट फोर जो है यानी हमारा वैल्यू क्या है, सिक्स होने वाला है, एंड पोज जो है वो क्या होने वाला है, फोर ही होने वाला है। अब देख के ही बता सकते हो, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे फोर है, तो एनीवे यहाँ पर भी कुछ नहीं होने वाला है। तो फिर भी हम स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। So data at pos minus one, pos क्या है हमारा, फोर है, तो डेटा एट पोज माइनस वन, तो डेटा एट पोज माइनस वन यानी data at three, data at three जो है वो क्या है, फोर है। Okay, so same while loop check करेंगे हम, पोज का वैल्यू फोर है, four is greater than zero, yes four is greater than zero, and six यानी जो हमारा वैल्यू है क्या वो lesser than pos minus one वाले डेटा यानी फोर से, तो definitely six is not lesser than four, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है, तो इसका मतलब हमारा वाइल लूप यहाँ भी नहीं चलेगा, तो नो स्वैपिंग, कोई भी स्वैपिंग नहीं होने वाली है। साथ में लूप यानी हमारा वाइल लूप जो है वो भी क्या हो जाएगा, इधर ही टर्मिनेट हो जाएगा। ओके, अब हमारा सॉर्टेड सब एरे पूरा यहाँ तलक है, सिक्स तलक। ओके, जस्ट फॉरगेट फाइव, अगर आप फाइव को भूल के देखेंगे तो आपको पूरा सॉर्टेड लग रहा है, one two three four five, oh sorry one two three four six, तो इतना तक हमारा जो एरे है, सब एरे है वो सॉर्टेड है। नाउ अब ये लूप टर्मिनेट हो चुका है, तो अब हम हमारे नेक्स्ट इटरेशन की तरफ बढ़ेंगे, नेक्स्ट पाथ की तरफ बढ़ेंगे। सो अब आई का वैल्यू जो है वो क्या हो बन जाएगा, फाइव। सो आई का वैल्यू फाइव हो जाएगा, जो कि ये हमारा लास्ट इटरेशन भी होने वाला है। तो एनी वे वैल्यू यानी डेटा एट फाइव, तो डेटा एट फाइव जो है वो क्या होने वाला है, फाइव ही होने वाला है। पोस्ट का वैल्यू तो एनी वे फाइव ही है। अब हम आते हैं हमारे वाइल लूप की तरफ। तो is pos greater than zero, तो yes five is greater than zero, and now see data at pos minus one, तो पोज क्या है हमारा, पोज फाइव है, तो फाइव माइनस वन यानी फोर, तो डेटा एट फोर, ये वाला डेटा सेट आपको देखना है, ये इस वाले इटरेशन का डेटा सेट है। यहाँ पे स्पेस की कमी होने की वजह से मैंने इसे यहाँ बनाया है। So data at four, data at four जो है वो क्या है, data at four is six. Okay, या सो वाइल लूप का कंडीशन क्या कह रहे हैं, पोज ग्रेटर देन जीरो है क्या, यस, और value lesser than data at pos minus है क्या, तो data at pos minus one is six. Okay, so value जो है यानी हमारा फाइव जो है क्या वो लेसर देन सिक्स है, yes it is lesser than six, बराबर। तो दोनों कंडीशन हमारे सेटिस्फाई हो रहे हैं, एंड ऑपरेटर सेटिस्फाई हो रहा है, तो हम इटरेशन के अंदर जाएंगे, यानी हमारा जो डेटा है स्वैपिंग है वो हम करेंगे। तो यहाँ पे बेसिकली क्या हो जाएगा, जो हमारा सिक्स था अब वो फिफ्थ पोजीशन में आ जाएगा। सो यहाँ पर हमारा जो सिक्स था अब वो कौन से पोजीशन में आ चुका है, फिफ्थ पोजीशन में आ चुका है। आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हो, इस इटरेशन का डायग्राम मैंने यहाँ बनाया है। और हमारा जो लास्ट एलिमेंट जो फिफ्थ पोजीशन में फाइव था वो फोर्थ पोजीशन में आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने स्वैप कर दिया है। अब फाइव का, अब हमें पोस्ट का वैल्यू भी अपडेट कर देना है, तो पोस्ट का वैल्यू क्या हो जाएगा, फाइव माइनस वन यानी फोर हो जाएगा। ओके, सो अब यहाँ पर अगेन ये वैल्यू आगे बढ़ेगा, पोस्ट का वैल्यू अभी भी फोर है which is greater than zero, तो yes this condition is getting satisfied. Now अब वैल्यू जो कि है हमारा फाइव, क्या वो lesser than data at pos minus one. Now see यहाँ पे पोज माइनस वन, अभी पोज का वैल्यू करंटली क्या है, फोर है, तो data at pos minus one यानी डेटा एट थ्री, ये वाला डेटा सेट अब हम देखेंगे। तो डेटा एट थ्री जो है वो क्या है, और देख सकते हैं data at three is four, so pos का वैल्यू भी है four, तो pos is greater than zero, एंड फाइव जो है क्या वो, यानी हमारा जो वैल्यू है क्या वो lesser than data at pos minus one यानी फोर है, तो definitely not, five is not less than four. So ये कंडीशन जो है, ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रहा है, तो क्योंकि ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रहा है तो हमें लूप को टर्मिनेट करना होगा, लूप टर्मिनेट हो जाएगा, स्वैपिंग नहीं होगी। तो इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है no swapping and loop termination. So anyway अब ये लूप जब टर्मिनेट हो जाएगा तो हमारा फॉर लूप भी अब आगे नहीं बढ़ने वाला है, फॉर लूप भी, भी क्या हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा, क्योंकि वन से लेके फाइव तक लेके फॉर लूप चलने वाला था, क्योंकि हमने यहाँ फिक्स दिया है। बेसिकली जो लेंथ होता है वो आएगा तो लेंथ से एक काम चलेगा। सो, यहाँ पे हमारा डेटा सेट का लेंथ सिक्स था, सो ये फाइव तक चलेगा, आगे और नहीं चलना। सेवन होता तो सिक्स तक चलता, एट होता तो सेवन तक चलता, ट्वेंटी होता तो नाइनटीन तक चलता, ट्वेंटी सेवन होता तो ट्वेंटी एट तक नहीं, सॉरी ट्वेंटी सिक्स तक चलता। सो इट्स लाइक दैट। तो अब ये लूप भी टर्मिनेट हो जाएगा, फॉर लूप भी टर्मिनेट हो जाएगा। अब फाइनली हमारा जो सॉर्टेड डेटा सेट जो लास्ट में आप देख सकते हो अभी पूरा का पूरा है जो एरे है वो हमारा क्या हो चुका है, सॉर्टेड एरे हो चुका है। सॉर्टेड सब एरे नहीं बोल सकते, सॉर्टेड एरे बोलेंगे। सो अब ये सॉर्टेड एरे जो है हमारा ये क्या हो जाएगा, रिटर्न हो जाएगा एज डेटा। ओके, तो डेटा ही था, उसी एरे में ही हमने सॉर्टिंग परफॉर्म किया है। सो फाइनली जो हमारा सॉर्टेड डेटा है दोनों लूप्स के, नेस्टेड लूप्स के चलने के बाद वो जो है रिटर्न होगा, ये फंक्शन जो है उसे रिटर्न करे। सो आई होप आपको समझ में आया होगा कि Insertion Sort किस तरीके से फंक्शनिंग कर रहा है। सिंपल एग्जांपल के थ्रू मैंने समझाया है। सो, अगर आपको कोई भी कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप चाहें तो आप और कुछ एग्जांपल्स लेके और बड़े डेटा सेट्स को लेके ड्राई रन करके भी देख सकते हैं, सो दैट आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए। So I hope this is clear to you. अब हम इम्प्लीमेंटेशन की तरफ आगे बढ़ते हैं। So let's create a list first. So data list जो हम सेंड करेंगे, सो से data will be equals to, कोई भी नाम आप दे सकते हो, मैंने डेटा दिया है। सो, अब uh, कुछ भी एलिमेंट्स आप रख सकते हो, fifty six, eight, one, nineteen, fifty four, twenty, forty five या हाँ दैट्स फाइन। तो या मैंने डेटा सेट बना दिया। सबसे पहले तो हम बिफोर सॉर्ट दिखा देते हैं। सो प्रिंट क्या अब data set, data set before insertion sort, और अब हम यहाँ डेटा को शो कर देते हैं, डेटा। ओके, या टास्क। अब हम ये मेथड को कॉल करेंगे Insertion Sort वाले।
तो अब हमें डेटा को सॉर्ट करना है, ये जो डेटा सेट है तो सॉर्ट करना है यूजिंग Insertion Sort. तो हम क्या करेंगे, Insertion Sort वाले मेथड को कॉल करेंगे, इंसर्शन अंडरस्कोर सॉर्ट। और अब Insertion Sort वाला जो मेथड है पैरामीटर के तौर पे एक डेटा सेट लेता है जिसे इसे सॉर्ट करना है, तो हम उसमें क्या कर देंगे, हमारे डेटा को पास कर देंगे। सो डेटा या डेटा। नाउ सी, ये जो मेथड है ये हमें सॉर्टेड डेटा सेट रिटर्न करेगा, तो उसे स्टोर करने के लिए हमें क्या करना होगा, एक और वेरिएबल बनाना होगा। So sorted data set will be equal to insertion sort. Yeah. So insertion sort of data हमें क्या करेगा, सॉर्टेड डेटा सेट रिटर्न करेगा, जो कि ये सॉर्टेड डेटा सेट में क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा। अगर ये रिटर्न स्टेटमेंट यहाँ नहीं होता तो हमें इसे एक वेरिएबल में स्टोर करने की ज़रूरत ही नहीं होती। मान लीजिए जैसे हम अंदर ही Insertion Sort के अंदर ही सॉर्टेड डेटा सेट, ये फंक्शन के अंदर ही हम सॉर्टेड डेटा सेट प्रिंट करवा रहे होते तो हमें इसको फिर ये वेरिएबल के अंदर स्टोर करने की ज़रूरत ही नहीं होती। बट क्योंकि ये रिटर्न कर रहा है एक सॉर्टेड डेटा सेट को, तो उसे स्टोर करने के लिए हमें एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा। वेरिएबल का नाम अपने हिसाब से कुछ भी रख सकते हो। Insertion Sort फंक्शन का नाम है, फंक्शन का नाम एज इट इज़ होना चाहिए। पैरामीटर में आपका डेटा सेट आएगा। मेरा डेटा सेट का नाम डेटा था इसलिए मैंने डेटा पास किया है। आपका डेटा सेट का नाम अगर कुछ और है तो आप वो दे सकते हो। नाउ अब हमें सॉर्टेड डेटा सेट को प्रिंट कराना है। सो, मैं ऊपर वाले स्टेटमेंट को कॉपी कर लेता हूँ। Yeah, control C. Print, yeah, it's copied. So yeah, data set after insertion sort. और अब हम इसमें क्या करेंगे, हमारा सॉर्टेड डेटा सेट पास कर देंगे, sorted underscore data fine, data set है। सो यहाँ पर आपको सेव कर देते हैं फाइन को। अब हम पाइथन शेल ओपन करते हैं और उसके साथ में तो एक बार टेस्ट करके देखते हैं। So as you can see यहाँ पे मैंने पाइथन शेल भी ओपन कर लिया है। So let's test it. So run, या तो यहाँ पे ये रन हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं आउटपुट मुझे आ चुका है। Data set before insertion sort 56, 8, 1, 95, 4, 54, 20 and 45। And यहाँ पर पूरा डेटा सेट जो है वो सॉर्ट होके भी आ चुका है। 1, 8, 20, 45, 50, 56 and 90 perfectly properly sorted. Okay, या सो अगर आपको ये असेंडिंग के बजाय डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है तो आपको सिंपली यहाँ पे value should be less than data at pos minus one के बजाय value should be greater than data at pos minus one करना होगा। ओके, Other than this no changes. File को सेव कर देते हैं, एफ फाइव शॉर्टकट की है, उससे भी आप रन कर सकते हैं। तो यहाँ पे सी, अब मैंने insertion data after insertion sort, अब यहाँ पे मैंने डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट कराया है fifty six, forty, sorry, fifty four, forty five, twenty eight and one. So that's it. I hope आपको ये समझ में आया होगा पूरा प्रैक्टिकल। वीडियो में पूरा बने रहने के लिए thank you and stay tune for more such valuable contents.